बताओ मुझे, बताओ बताओ फटाफट से बताओ, क्या मैं शो कर रहा हूं यार आप लोगों को? मेरे को शो ही नहीं हो रहा है अपने आप को यार, यहां बैकएंड पे शो हो रहा हूं। हाँ मैं शो हो रहा हूं अब आप लोगों को। Good evening everyone, good evening यार। पता नहीं क्या टेक्निकल इश्यू आ रहा है इसमें। चलो यार और लोगों को भी फैला दो, फटाफट से बोल दो कि यार फटाफट ज्वाइन कर लें, शायद कुछ टेक्निकल इशू आ गया था जिस वजह से। अच्छा ये बात मुझे बताओ, क्या नोट्स, क्या नोट्स आप लोगों को मिल चुके हैं? Good evening everyone, good evening यार। सॉरी वो कुछ टेक्निकल इशू की वजह से। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, फटाफट लेके आओ यार अपने और फ्रेंड्स को पकड़ के। आज अपना सेशन नंबर वन स्टार्ट कर रहे हैं, JIGL की revision, Indian penal code session number one हम लोग आज स्टार्ट कर रहे हैं यार। फटाफट से good evening everyone, good evening यार, गुड इवनिंग। मैं नहीं चाहता हूं पर्सनली किसी भी बच्चे का रह जाए यार, तो फटाफट से फटाफट से ज्वाइन कर लो। कुछ टेक्निकल रीजन की वजह से शायद मैं लाइव शो नहीं कर रहा था आप लोगों को। अच्छा आप लोगों ने लिख भी लिया है, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। फटा फटाफट से सर, फटाफट। चलो भाई स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज एक अपना एक वो महासंग्राम सर, दिसंबर 22 हम लोगों का टारगेट है, और मैं भी चाहता हूं सर इस दिसंबर 22 में जो बच्चा मेरी क्लासेस देख रहा है सर, जो बाद में देखेगा सर, हम जान लगा देंगे सर, कोई बच्चा मेरी फैमिली का ऐसा नहीं बचेगा सर जिसके 60 प्लस मार्क्स ना आए। सर मैं आप लोगों से वादा करता हूं, ये लोग इत-, ये रिवीजन इतनी वास्ट होने वाली है, इतनी जबरदस्त होने वाली है। बस मैं आप लोगों से चाहता हूं सर, एनर्जी लेवल जैसे मेरा है ना, ऐसे एनर्जी लेवल रखो सर। जब आज आप ये डेढ़ घंटे का सेशन कंप्लीट करके हटोगे ना, I assure you sir, आप लोगों के लिए Indian penal code sir easy हो जाएगा। ये मैं आप लोगों को वादा करता हूं सर। ये जो मेरे जो 60 डेज है ना आपके लिए एग्जाम से पहले के, ये सर ये 60 दिन आप मुझे दे दो, फिर आप ये देखना सर जिंदगी कितनी सोफिस्टिकेटेड, कितनी कंफर्टेबल हो जाएगी। चलो यार आओ, चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सर। तो ये कोई भी नई चीज स्टार्ट करते हैं तो मैं एज यूजुअल भगवान जी को याद करता हूं सर। मैं चाहता हूं हर बच्चा जिसको भी आप मानते हो, जय श्री गणेश के साथ हम लोग स्टार्ट करें सर। आज अपना JIGL की धमाका रिवीजन स्टार्ट करते हैं सर। चलिए चलो दोस्तों सर, आज का चैप्टर है मेरा Indian penal code 1860। Sir Indian penal code 1860 ठीक है जी, ये सॉन्ग वगैरह भी मैं लगवा दिया करूंगा, ठीक है, मैं खुद ट्राई करूंगा वो कैसे क्या लगता है, मैं एक बार चेक करके वो लगा दिया करूंगा, ठीक है ना। आज कुछ प्रॉब्लम हुई थी इस वजह से। चलो चलो मेरी बात ध्यान से सुनो, बिना पढ़े, बिना पढ़े पहले मेरी बात सुनो। क्या आप मुझे बता सकते हो कि सर दो तरीके के केसेस होते हैं? क्या आप मुझे बता सकते हो कि सर हाँ sir two types of wrongs होते हैं सर? इतना तो पता होगा ना हर बच्चे को। How many types of wrongs sir, कितने तरीके के केसेस हैं इंडिया में? बताओ दोस्तों, कितने तरीके के केसेस हैं सर इंडिया में? सर इंडिया में टू टाइप्स के केसेस हैं। अच्छा, टू वे कम्युनिकेशन रखना यार, ऐसा नहीं मैं एक तरफ से बोलता रहूं सर, आप अपने डाउट भी पूछोगे, हर एक बच्चे का आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी, हर एक बच्चे का। Sir there are two types, सब कुछ लिखा हुआ है सर, सब कुछ, जस्ट आप लोगों को समझना है, फोल्डेड हैंड करके नहीं बैठना है। पेन उठाओ, अगर आपने प्रिंट किया तो प्रिंट अच्छी बात है। जिस बच्चे को नोट्स नहीं मिले, ये मेरा फोन नंबर है, इस पे बाद में आफ्टर क्लास मुझे व्हाट्सएप कर देना, मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा और आपको नोट्स की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है जी। So there are two types of cases. The first one is civil wrong. Sir कोई डिस्प्यूट आपका होगा तो वो सिविल नेचर का भी हो सकता है और वो क्रिमिनल नेचर का भी हो सकता है। क्रिमिनल रॉन्ग यानी क्रिमिनल डिस्प्यूट भी हो सकता है। कम ऑन गाइस, क्या आप मुझे बता सकते हो what is the difference between civil and criminal? बहुत प्यारे तरीके से स्टार्ट करते हैं यार। सबसे पहले हम JIGL पेपर को स्टार्ट करेंगे क्रिमिनल साइड से, बट कोई भी चीज स्टार्ट कर रहे हैं पहले उसकी चीर फाड़ तो करें सर, आर एन डी तो करें ना। तो बताओ ना मुझे sir, what is the meaning of criminal या सिविल रॉन्ग? पहले सिविल रॉन्ग बताओ यार, बताओ दोस्तों सिविल रॉन्ग का मतलब क्या होगा? कम ऑन, मेरी बात सुनो ध्यान से, मेरी बात, बहुत प्यारा सा एग्जाम्पल सर, बहुत प्यारे तरीके से समझाता हूं, उसके बाद लिखेंगे है क्या, लिखना नहीं, लिख के मैंने दिया है सर। मेरी बात ध्यान से सुनना, एक एग्जाम्पल देके समझा रहा हूं, लिख नहीं रहा हूं, बस सुन लो, ठीक है जी। एक घिसी पिटी लाइन मेरी फैमिली के बच्चे, मेरे प्यारे प्यारे बच्चे ने एक घिसी पिटी लाइन लिखी, आ मेरे बच्चा, ओह और कुछ नहीं सीखा ना, कोई बात नहीं, सुनो ध्यान से। घिसी पिटी लाइनें नहीं लिखनी है, कुछ सीखना है, कुछ सीख के जाना, रट के नहीं जाना सर, कुछ सीख के जाना है। सर मान लो आप और मेरे बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, आप कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच करते हो सर, टीचर मान लो मैं अंकुश बंसल और आपके बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है सर, मान लो आप कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच करते हो सर, आपने बोला सर प्लीज मुझे इंस्टॉलमेंट पे लेक्चर्स दे दो सर, मैं आपके ना सेकंड इंस्टॉलमेंट आने वाले एक महीने बाद विद इन थर्टी डेज सर मैं आपकी सेकंड इंस्टॉलमेंट दे दूंगी या दे दूंगा। समझ में आ रही है? अब सुनो, सुनने पे ध्यान दो।
What amazing notes, thank you यार, जान लगा दूँगा सर इस बैच में, एक बच्चा नहीं छोड़ूँगा सर इस बैच में जो बच्चा ये कहे सर हमें JIGL से डर लगता है। सुनो मेरी बात ध्यान से सुनो, अब यहाँ ध्यान लेके आओ। चलो बच्चों, छोटे छोटे बच्चों यहाँ ध्यान करो। सर मान लो आपके और मेरे बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ है सर, रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट हुआ है टीचर और स्टूडेंट के बीच में। सर आप प्लीज अपने लेक्चर दे दो, आपकी जो फीस है मैं टू पार्ट में देना चाहता हूँ या चाहती हूँ। सर मान लो ये मैं, ठीक है जी, ये टीचर और ये आप लोग सर ये स्टूडेंट हो, मतलब एक स्टूडेंट है जो सर वो बोलता है सर मुझे अपने सर इंस्टॉलमेंट पे लेक्चर दे दो, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, बस ऐसे आपको याद रहेगा सर। सर इंस्टॉलमेंट पे मुझे लेक्चर दे दो। सर मैंने ना आपको इंस्टॉलमेंट पे लेक्चर दे दिए और एक एग्रीमेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट सर आपके और मेरे बीच में हो गया। सर रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट बोल लो या वर्बल बोल लो, अगर हमने वर्बली किया है रिटर्न में किया तो रिटर्न हो गया जी। अब मान लीजिए सर ये जो मिस्टर स्टूडेंट है सर, मेरा किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, जस्ट फन फन में, मजे मजे में, मस्ती में सर हम लोग प्रोविजन सीख के जाएँगे सर। तो मिस्टर स्टूडेंट जो है जी, मिस्टर स्टूडेंट है जो, अच्छा एक चीज और यार, बहुत सारे बच्चों को ना ये नोटिफिकेशन नहीं गई है, मतलब बहुत सारे क्या नोटिफिकेशन ही नहीं गई है, तो प्लीज एक काम कर दो, जो भी ग्रुप में आप ऐड हो अपने व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा सकते हो तो वहाँ लगा दो, जहाँ पे भी बच्चों को पता लगे सर, क्योंकि प्रॉब्लम है मेरी नोटिफिकेशन नहीं जाती है इसकी, I don't know why. तो इधर ध्यान दो सर, मान लो अब बच्चा ना सेकंड इंस्टॉलमेंट इसकी ना दे सर, फर्स्ट तो आपने लेक्चर्स लेते टाइम पे दे दी सर, सेकंड इंस्टॉलमेंट ना दे। अब सर आपकी सेकंड इंस्टॉलमेंट बनती थी मान लो let's say five thousand rupees. आप मुझे एक बात का आंसर दो गाइस, क्या सर, क्या सर, क्या जो आपने सेकंड इंस्टॉलमेंट मेरी नहीं दी तो क्या ये क्रिमिनल रॉन्ग है या सिविल रॉन्ग है? कम ऑन गाइस, ये क्रिमिनल रॉन्ग है या सिविल रॉन्ग है? सर ये क्रिमिनल रॉन्ग है या सिविल रॉन्ग है? कम ऑन, मुझे टू वे कम्युनिकेशन चाहिए, फटाफट से आंसर दो, ये सिविल रॉन्ग है या क्रिमिनल रॉन्ग है? सिविल। तो जी इतना तो आसान बात है sir, contract is a civil, आपने क्या नई बात बताई है? मान लो ये मिस्टर स्टूडेंट है, एक ना इसका फ्रेंड था मिस्टर स्टूडेंट नंबर टू, सर इस बच्चे ने मुझे पूरी फीस दी, अच्छा इस बच्चे को भी लेक्चर तो मिल गए। अब देखो यार बीइंग अ टीचर मैं आप लोगों के साथ बुरा नहीं कर सकता, मैं आपके लेक्चर मैंने बंद नहीं किए। सर इस बच्चे को जेलस हो गया, ओ my God, sir ने मेरे से दस हजार रुपए ले लिए, टेन थाउजेंड रुपीज चार्ज किया, और इस नालायक ने पाँच हजार रुपए दिए, फिर भी ये लेक्चर ले रहा है मजे में। सर क्या ये जो सेकंड नंबर स्टूडेंट है, student number two, mister student, sir क्या ये स्टूडेंट नंबर टू के अगेंस्ट केस कर सकता है? क्या इसके अगेंस्ट सिविल सूट में केस को क्या बोलते हैं सिविल मैटर्स में? सर केस को बोल दिया जाता है सूट कर सकता है। क्या इसके अगेंस्ट सूट इंस्टीट्यूट कर सकता है in the court of law? Come on guys, मुझे बताओ सर, ये तो आपको पता लग गया, क्या ये सिविल सूट इंस्टीट्यूट कर सकता है?
फटाफट आंसर दो, फटाफट। प्रवीण मेरे भाई प्लीज यहां ध्यान दो पहले जो चल रहा है। नो, क्यों सर? क्योंकि जो सिविल रॉन्ग है ना, civil wrong is a private wrong, individual के अगेंस्ट रॉन्ग है सर, इंडिविजुअल रॉन्ग है। जिस पार्टी, अगर मेरे, मैं अगर चाहूं तो सिर्फ मैं इसके अगेंस्ट इंस्टीट्यूट कर सकता हूं सूट सर, और कोई भी हमारे अलावा, पार्टी टू द सूट के अलावा कोई और पर्सन सर स्टूडेंट के अगेंस्ट केस नहीं कर सकता। इसी को बोलते हैं civil wrong sir. Individual wrong है, प्राइवेट रॉन्ग है, जो पार्टीज के बीच में ही होगा, बाहर वाले को कोई भी हक नहीं है हमारे प्यार के बीच में आने का। समझ में आ गई बात? पक्का से सर नोट कर दूं सर, पक्का? आगे बढ़े सर। ये प्राइवेट रॉन्ग माना जाता है, इसमें बाहर वाले को हमारे बीच में, हमारे कॉन्ट्रैक्ट के बीच में, हमारे बीच में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा एक और एग्जांपल ले लो सर। मान लो पार्टी चल रही है सर इंस्टीट्यूट में, पार्टी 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 करेंगे सर, दिवाली पार्टी चल रही है सर, दिवाली धूम। सर होता क्या है, अब है ना हम दिवाली सेलिब्रेशन कर रहे हैं सर, ये मेरी एक टूटी फूटी सी छोटी सी गाड़ी एक, ठीक है, मान लो ये मेरी छोटी सी एक गाड़ी है, मान लो, मान लो मर्सिडीज है जी, ठीक है जी, मर्सिडीज बेंज, टूटी फूटी छोटी सी, गरीब आदमी यार, ठीक है। अब एक बच्चा बोलता है सर मार्केट ना थोड़ी सी दूर है, कुछ ना पार्टी का सामान लेके आना है, मान लो सर कुछ डेकोरेशन का सामान लेके आना है सर, मार्केट थोड़ी दूर है, क्या मैं आपकी कार ले जाऊं? समझ में आ रहा है? क्या मैं आपकी कार ले जाऊं? कम ऑन गाइस, बेसिक करते जाओ। अगर आपने अपना फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग बना लिया ना, जनरल लॉ आपकी, मैं बोल रहा हूं फिंगर टिप्स हो जाएगा सर। सर क्या ये जो पर्सन है, क्या ये स्टूडेंट मेरी कार लेके जा रहा है? अब होता क्या है सर, इससे ना गलती से मेरी ये कार रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है सर, ठुक जाती है मेरी गाड़ी। अब देखो, क्या मैं चाहूं तो आपसे डैमेजेस क्लेम कर सकता हूं? कम ऑन गाइस, बताओ, क्या मैं आप लोगों से डैमेजेस क्लेम कर सकता हूं? हाँ जी जोशी हिमांशु, बिल्कुल यार गरीब आदमी, क्या मैं डैमेजेस क्लेम कर सकता हूं? बिल्कुल। अब है ना होता क्या है सर, इससे ना एक लड़का चिढ़ता था, इस बच्चे से दूसरा इसका फ्रेंड चिढ़ता था, सर की गाड़ी ले गया और ये वो ये वो। क्या सर ये जो मिस्टर स्टूडेंट नंबर टू है, क्या ये मिस्टर स्टूडेंट नंबर वन के अगेंस्ट सर केस कर सकता है? तूने सर की गाड़ी तोड़ कैसे दी, तूने सर की गाड़ी तोड़ कैसे दी, क्या ये केस कर सकता है? सर लाइक जरूर करना, मजा नहीं आ रहा लाइक करो फटाफट से, बताओ मुझे क्या ये इसके अगेंस्ट केस कर सकता है?
क्या इसका अगेंस्ट सूट इंस्टीट्यूट कर सकता है in the court of law कि भाई तूने सर का वो किया, मैं डैमेजेस तेरे से क्लेम करना चाहता हूं, भले ही देना उसको मेरे को है, क्या वो मेरे भी, मतलब मैंने कुछ नहीं बोला है, क्या अपने आप से स्टूडेंट नंबर वन के अगेंस्ट कोई दूसरा बच्चा केस कर सकता है? आंसर इज नो, क्योंकि सर ये एक रॉन्ग अगेंस्ट इंडिविजुअल है और ये प्राइवेट रॉन्ग माना जाता है। आया समझ में? आया समझ में? डन सर। अब इधर आ जाओ, इधर दूसरा कान पकड़ते हैं सर, दूसरी साइड पकड़ते हैं, इधर मजा आ रहा है ना सर? ऐसी मस्ती में कर जाएंगे सर पूरा का पूरा सब्जेक्ट, कोई जरूरत नहीं है पैनिक लेने की, मस्ती में मस्त। चलो इधर ध्यान दो, चलो आओ आओ दोस्तों। सर क्रिमिनल का मतलब क्या होगा? मान लो, मान लो, ओए सुनो सुनो सर, रोबरी, चोरी हो गई सर, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं, टाइम वेस्ट नहीं करना। रोबरी सुन लो, जस्ट आपको याद रहेगा, आप पूरा लिखते रहना। रोबरी, मुझे इस बात का आंसर दो, अगर, अगर मेरे घर में चोरी हो जाए तो क्या इस चीज की कंप्लेंट आस पड़ोस वाले भी लिखवा सकते हैं? सर मान लो किसी पर्सन का, मेरा नहीं नालायक हो, किसी पर्सन का मर्डर हो जाए तो क्या वो रॉन्ग अगेंस्ट सोसाइटी माना जाएगा? बताओ जी मुझे फटाफट से आंसर दो, क्या वो रॉन्ग अगेंस्ट सोसाइटी माना जाएगा? क्राइम अगेंस्ट सोसाइटी माना जाएगा? क्यों सर? क्योंकि सर जब क्रिमिनल एक्ट होता है ना, उसका जो नेचर होता है ना वो बहुत ग्रेव होता है सर, वो ना सोसाइटी में थ्रेट पैदा, डर पैदा करता है सर। अब आप एक बात बताओ, एक छोटा सा एग्जांपल बताना, रेप होना, मेरी छोटी सी बात बताना सर, रेप तो एक लड़की का हुआ है, क्या जब आपको ऐसी स्टेटमेंट सुनने को मिलती है कि यार किसी गर्ल का रेप हो गया, प्रियंका रेड्डी रेप केस, दाम, आप मुझे एक बात का आंसर दो, क्या हम लोग सारे डर नहीं जाते हैं? अरे अपने घर की बहनों को, बेटियों को बाहर नहीं भेजना, अकेले नहीं भेजना, रात के टाइम नहीं भेजना, क्यों भाई? हुआ तो उसके साथ है। तो बताओ ना, क्या उसका ग्रेव नेचर सर, उससे डर पैदा, थ्रेट पैदा, सर सोसाइटी के अंदर डर हो जाएगा कि भी हमारे बच्चे के साथ भी, हमारी बहन के साथ भी ऐसा ना हो जाए। तो क्या क्राइम, क्रिमिनल रॉन्ग सोसाइटी में टेरर, फियर, डर पैदा करते हैं? तो तभी तो बोला गया sir it is a wrong against society. समझ में आ रही है ना बात? तो it is a wrong against society.
Is it okay? Lock कर दूं? अच्छा सर, चोरी होना, सर चोरी हुई है चार मोहल्ले दूर, चार गली दूर, एक किलोमीटर दूर, क्या आप सचेत हो जाते हो? अरे यार चोरियां होनी स्टार्ट हो गई है, अपना गेट बंद करना है, रात को ध्यान से गेट लॉक करके सोना है, अंदर से गेट नॉर्मल लॉक नहीं, एक वैसा लॉक भी लगाना है सर, एक गार्ड को बिठाना है, गार्ड को कैमरा लगवाना है। क्या मुझे इस बात का आंसर दो, क्या हर लोग डर जाते हैं? तो क्या यहां अगर आपने उसका ब्रीच किया तो सारे लोग डर जाएंगे? Answer is no. But क्या मुझे बताओ, क्राइम का एक ऐसा ग्रेव नेचर है कि सोसाइटी में सब लोग डर जाएंगे? बिल्कुल। तो सर क्या चोरी की, रेप की, मर्डर की कंप्लेंट जरूरी है विक्टिम ही करे या उसकी फैमिली करे? कोई भी आके कर सकता है ना। तो it is a wrong against society. और एक बात ध्यान रखना सर, सिविल जो क्रिमिनल रॉन्ग होंगे ना, क्रिमिनल रॉन्ग, वहां स्टेट बीच में आती है सर। तो एक जो पार्टी होती है ना, एक पार्टी वो स्टेट होती है। मान लो स्टेट ऑफ हरियाणा, आपने रेप किसी हरियाणा में किसी का किया है तो एक पार्टी बन जाएगी स्टेट ऑफ हरियाणा वर्सेस मान लो जिस पर्सन ने किया है मिस्टर एक्स वाई जेड। तो जब भी क्रिमिनल केस होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस जिसका ज्यादा ग्रेव नेचर है, तो एक पार्टी कौन होती है सर? स्टेट। और दूसरी पार्टी कौन होती है सर? वो पार्टी, वो पार्टी जो प्रोसिक्यूशन है, मतलब जो एक्यूज्ड है, सॉरी। दूसरी पार्टी कौन होगी सर? एक्यूज्ड। समझ में आ रहा है? Is it okay? Lock कर दूं सर? यहां दोनों पार्टीज का नाम होगा। मान लो इस वाले केस में क्या होता है, mister teacher versus mister student, अगर केस होता तो। सर सिविल केसेस में केस को क्या नाम दिया जाता है? प्लेंट, यानी सूट इंस्टीट्यूट करना। क्या इंस्टीट्यूट करना? सूट इंस्टीट्यूट करना। लेकिन सर क्रिमिनल केसेस में केस को कैसे स्टार्ट किया जाता है? या तो आप एफआईआर फाइल करोगे या सर आप कंप्लेंट फाइल करोगे। मजा आ रहा है? सब कुछ समझ में आ गया सर सिविल और क्रिमिनल रॉन्ग के बीच में डिफरेंस? कम ऑन गाइस, क्या किसी बच्चे को कोई डाउट हो तो रोक दो सर, यहां की रुक जाऊंगा और फिर आपको समझाऊंगा और आगे बढ़ूंगा। मुझे बताओ इतना समझ में आया जी? इतना समझ में आ गया जी? हाँ जी गाइस, बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही, मजा आ रहा है। अब इधर ध्यान दो सर, ओ सर, सर एक बात बता दो, क्या इंडिया में या हमारे सिलेबस में, छोड़ो यार क्यों बड़ी बड़ी बातें करना, इंडिया की बात नहीं करते, हमारे सिलेबस सर अगर हमें सिविल मैटर्स के बारे में पढ़ना है, नॉलेज लेनी है, तो हमारे JIGL ने कहां कहां डाल दिया? सर अगर क्रिमिनल की नॉलेज लेनी है, क्रिमिनल मैटर्स के बारे में पढ़ना है, तो कौन कौन सा लॉ उसको गवर्न करता है सर? हमारे सिलेबस में क्या क्या पढ़ना है हमें बताओ जी। डाउट क्या है जी? दीपांशी बताओ डाउट क्या है?
बिल्कुल प्रोसिक्यूशन बोलते हैं उस वाले केस में। Radhika Agarwal, state of Haryana, state of Delhi, उनको प्रोसिक्यूशन बोलते हैं। अब इधर ध्यान दो सर, हमारे सिलेबस में सर सिविल मैटर्स को सिविल प्रोसीजर कोड डील करता है, सिविल प्रोसीजर कोड डील करता है। आगे बढ़ो, इधर ध्यान दो, बिल्कुल सही बोला सुशांत आपने उनका आंसर। इधर ध्यान दो सर, और हमारे सिलेबस में ना एज यूजुअली तो कुछ नहीं है, लेकिन एक और चीज आप पढ़ोगे, लिमिटेशन एक्ट। सर उसको भी सीपीसी के साथ मिला के पढ़ा जाता है, बहुत बढ़िया बॉन्डिंग बनती है सर अगर इन दोनों चैप्टर को साथ मिला के पढ़ते हो। इधर ध्यान दो सर, इसके लिए सबसे पहले सब्जेक्ट जो हमें चैप्टर पढ़ना है इंडियन पीनल कोड आईपीसी, जो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं सर। उसके बाद क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। अच्छा कोई एक्ट नहीं है, सारे ना कोड है, criminal procedure code. Sir third, वैसे तो वो दोनों पे एप्लीकेबल होगा, जो थर्ड मैं आप लोगों को लिखवा रहा हूं वो दोनों पे एप्लीकेबल होगा, तो कंफ्यूज नहीं होना sir. Indian, Indian evidence act, Indian evidence act, समझ में आ रही है ना बात? तो सर और मेरी बात सुन लो सर, सिविल मैटर्स को अगर वो कोडिफाइड है सर, बताऊंगा आने दो टाइम सर, वो कोडिफाइड है, कोडिफाइड सर लिखा है साफ कि ये पनिशमेंट है, इसकी ये सजा है, तो सर आप जाओगे सीपीसी वाली साइड। अगर सर वो अनकोडिफाइड है तो सर एक लो और पढ़ोगे आप लोग, मजेदार लॉ, लॉ ऑफ टोर्ट्स। आ रहा है समझ में सर? पूरे JIGL पेपर को ऐसे पढ़ते हैं, लिंकिंग करके मजा आता है फिर। और अगर सर वो कंपनी है सर, वो ट्रिप, वो अगर कॉर्पोरेट है, कंपनीज है सर, जिसने गलत काम किया है, कॉर्पोरेट है, तो सर उसके अगेंस्ट हम एक चैप्टर पढ़ना अपने सिलेबस में, स्पेशल ट्रिब्यूनल यानी स्पेशल कोर्ट वाला chapter, special court special tribunals वाला चैप्टर देखा है ना आप लोगों ने हमारे सिलेबस में, एनसीएलटी, एनसीएलएटी वगैरह वाला, वो चैप्टर पढ़ना है। तो सर ये सारी ब्रांच हमारी सिविल केसेस को डील करती है सर ये। तो एक दो तीन चार, चार चैप्टर सर। और एक और चीज सर, अगर आप चाहो कोर्ट से सेटलमेंट ना करवाना चाहो तो एक पांचवां चैप्टर और सर हम लोगों को पढ़ना है, that is arbitration and conciliation act. समझ में आ गया?
मैं बताऊंगा भवानी, मैं बताऊंगा कैसे पता चलेगा कोडिफाई अनकोडिफाई है, आने दो टाइम, सीपीसी या लॉ ऑफ टॉर्ट्स आने दो, पूरा अच्छे से समझाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, एक बार में बड़े वाले पीडी उस पे सीढ़ी पे पैर नहीं रखना है सर। हाँ उसमें काफी हद तक आईपीसी मैंने पूरा कवर कर दिया है जी। आगे बढ़े जी, समझ में आई पांचों ब्रांच, पांच सिविल केसेस के बारे में पढ़ना है सर। ये सर छह ही मान लेना सर, छठी ये है, सातवां और आठवां। सर क्या मुझे बताओ आउट ऑफ 17 आठ चैप्टर तो आपके फिंगर टिप्स पे यही हो गए लिंकिंग बनके। बहुत मजा आ रहा है सर, बहुत मजा आ रहा है। चले आगे, चले दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं सर क्रिमिनल साइड। सर ये क्रिमिनल ब्रांच, लॉ की वो ब्रांच जो क्रिमिनल नेचर की है, जो क्रिमिनल लॉज को डील करती है, आज हम वो स्टार्ट कर रहे हैं। तो सर लॉ के भी बहुत सारे टाइप्स हैं सर। ब्रांच की अगर मैं लॉ की ब्रांच की बात करूं, ब्रांचेस ऑफ लॉ जो आपने पहले चैप्टर में पढ़ा होगा, ब्रांचेस ऑफ लॉ, सर बहुत सारे ब्रांचेस है सर, बट उसमें से वो ब्रांच जो क्रिमिनल नेचर की है सर, आज हम लोग अपना संग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, अपनी JIGL की धमाका रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं सर, स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। चलो दोस्तों सर देखो एक्ट और कोड में ना एक छोटी सी लाइन बस मैं आपको बताना चाहूंगा। एक्ट को आप आइसोलेशन में पढ़ सकते हो सर, एक्ट ना अपने आप में कंप्लीट होता है, बट कोड को ना आप सिंगली एक कोड को अपने आप से नहीं पढ़ पाओगे, उसके साथ आपको रूल्स सर, कोड के साथ और एक्ट और कोड्स को भी साथ में मिलाना पड़ता है। जैसे आईपीसी उसके साथ सीआरपीसी को मिलाना पड़ता है, सीपीसी उसके साथ सर कुछ रूल्स को मिलाना पड़ता है, कुछ और लॉज को भी मिलाना पड़ता है। बट जैसे एक्ट, कंपनीज एक्ट, वो अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट है सर, उसको आइसोलेशन में आप पढ़ सकते हो सर, ऐसे कोड को नहीं पढ़ सकते सर। कोड ना जब बहुत सारे सेम नेचर के अलग-अलग लॉज होंगे, मान लो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड सर, वो पहले कंपनीज एक्ट भी डील करता था, सारफेसी एक्ट भी डील करता था, डीआरटी भी डील करता था सर, बहुत सारे अलग-अलग लॉज के अंदर इंसॉल्वेंसी को लेकर प्रोविजंस थे, तो ना अल्टीमेटली उसका ना मिसयूज किया जाता था, तो उन सारे प्रोविजंस को एक जगह लाके जोड़ने को बोलते हैं कोड। बट सर एक्ट अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट होता है, ठीक है ना। चलिए इधर ध्यान दो। हाँ जी, बच्चा बोल रहा है सर इन सब का जो फादर है यानी मदर है कॉन्स्टिट्यूशन, इसका भी बता दो सर। वो तो ब्रांचेस ऑफ लॉ है ना, ब्रांचेस ऑफ लॉ है एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशन, तो इसमें बहुत सारी ब्रांचेस हैं सर। सर मर्केंटाइल लॉज वाली ब्रांच, सर क्रिमिनल वाली ब्रांच, सिविल वाली ब्रांच, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ वाली ब्रांच, बहुत सारी ब्रांचेस हैं यार। तो उसमें से आज हम लोग कौन सी ब्रांच स्टार्ट कर रहे हैं? क्रिमिनल नेचर की, क्रिमिनल नेचर की, ठीक है जी। चलिए चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज अपना इंडियन पीनल कोड। अब हमें ज्यादा लिखना नहीं है सर, अब हमें ज्यादा लिखना नहीं है, ठीक है ना। चलो दोस्तों अब एक बात और मुझे बता दो ओरली, फिर मैं आपको दिखाऊंगा सर क्या लिखा है। एक बात, हाँ जी साक्षी, कर दो भाई बच्चों लाइक कर दो यार, बच्चों को लग रहा है कि आप लोग लाइक नहीं कर रहे, करो लाइक यार, मुझे भी मोटिवेशन आएगा। तोड़ दो बटन को, इतना लाइक कर, मतलब दो बार नहीं एक बार, ओड में होना चाहिए लाइक, इवन में नहीं होना चाहिए नालायक हो। चलो इधर ध्यान दो, चलो इधर ध्यान दो। सर एक बात मुझे बता दो सर, आपने अभी बोला ना सिविल प्रोसीजर कोड जो है वो हमारे सिविल लॉज को मानता है, और सर सीआरपीसी और आईपीसी सर हमारे क्रिमिनल लॉज को मानता है। <coughs> सर जो सीपीसी है सर उसके अंदर कौन सा ईयर है? बोलते हैं सर वन लॉ है जो सिविल मैटर्स को रेगुलेट करता है, that is civil procedure code 1908। Civil procedure code 1908 बोलता था code consist of two division. Sir इस कोड के अंदर दो डिवीजन है सर। एक सब बच्चों को पता होगा, फर्स्ट पार्ट जिसके अंदर सेक्शन है, सेकंड पार्ट जिसके अंदर ऑर्डर्स हैं, और हर ऑर्डर कितने ऑर्डर है सर टोटल और कितने सेक्शन है सर? टोटल 158 सेक्शन है और 51 ऑर्डर्स हैं, और हर ऑर्डर के अंदर अपने खुद के रूल्स हैं, हर ऑर्डर के अंदर अपने रूल्स हैं। जैसे order 6 pleading, order 7 plaint, order 8 written statement, order 9 appearances. बात आ रही समझ में? ऐसे ही ना various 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 orders है सर। टोटल कितने ऑर्डर हैं जी? 51 ऑर्डर, और हर ऑर्डर के अंदर अपने खुद के रूल्स हैं। ऐसे सर टोटल कितने सेक्शन है? 158 सेक्शन है सर। तो सर जो सेक्शन वाला पोर्शन है उसको मान के चलेंगे सब्सटेंटिव लॉ, और जो ऑर्डर वाला पोर्शन है उसको मान के चलेंगे प्रोसीजरल लॉ। समझ में आ रहा है जी? जब, जब रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा जब मिलेंगे जी सारे नोट्स फाइनल, क्योंकि मैं भी आप लोगों को पढ़ाने से पहले रिवीजन नोट्स बना रहा हूं। मैंने अपना रेगुलर बैच में जो मेरा रेगुलर बैच वाले नोट्स है मैं वो यूज नहीं कर रहा हूं, उसमें खुद से लिख रहा हूं। कल रात को बैठ के लिखे हैं नोट्स मैंने खुद, जो आज आप लोगों को दिए हैं सर, क्योंकि मेरे पास फाइनल के भी बैचेस चलते हैं, फाइनल की भी रिवीजन का मुझे देखना है ना, तो मेरे पास इतना टाइम नहीं कि एक दो दिन में बैठ के मैं सारा बना दूं। जैसे जैसे चैप्टर होते जाएंगे आप लोगों को उसके रिवीजन नोट्स मिलते जाएंगे, लास्ट में मर्ज कर लेना और अपना प्रिंट करवा लेना। बात आ रही है समझ में? इधर ध्यान दो यार। चलो दोस्तों, अब ऐसे ही ना क्रिमिनल साइड की अगर मैं बात करूं, वहां एक लॉ नहीं सर, वहां दो लॉ है जो रेगुलेट करते हैं क्रिमिनल को। सर कौन कौन सा? पहला इंडियन पीनल कोड सर, दूसरा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। अच्छा सर आज हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं, दो क्लासेस ये चलेगा, अगली दो क्लास ये चलेगा, मजा आ जाएगा सर, मजा। Sir total Indian penal code में कितने चैप्टर्स है सर? सर जो इंडियन पीनल कोड है उसमें टोटल 23 चैप्टर्स हैं और 511 सेक्शन है सर उसके अंदर, 23 चैप्टर्स हैं और 511 सेक्शन है सर। किसमें सर? इंडियन पीनल कोड, जिसको हमने नाम दिया सब्सटेंटिव। सर एक बात मुझे बताओ, एक मिनट के लिए बस पढ़ लो सब्सटेंटिव क्या और प्रोसीजरल क्या है। अभी मैं पूछूँगा आप लोगों से एक मिनट के लिए। नहीं, इस नोट्स में अभी हाफ कवर आईपीसी, हाफ मैं आपको डे आफ्टर टुमारो दूँगा, उसमें हाफ कवर और हो जाएगा। सर ऐसे ही ना क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, ऐसा इस लॉ के अंदर कितने सेक्शन है जी? 484। सर यहां कितने थे? 511। सर कितने चैप्टर्स में डिवाइडेड है ये? 37। सर यहां कितने थे? 23। सर इसको क्या माना गया? प्रोसीजरल। एक बात मुझे बताओगे, एक बात बतला दो यार दोस्तों, देखो एक बात मुझे बताओ, सब्सटेंटिव लॉ का मतलब क्या है और प्रोसीजरल लॉ का मतलब क्या है? दूसरा मुझे बताओ सर ये दो दो लॉ क्यों है इसको गवर्न करने के लिए? बताओ यार, मैं वेट कर रहा हूं आप लोगों का। सब्सटेंटिव लॉ का मतलब क्या है, प्रोसीजरल लॉ का मतलब क्या है? सब्सटेंटिव लॉ का मतलब क्या है, प्रोसीजरल लॉ का मतलब क्या है? बताओ भाई, बताओ फटाफट से बता दो, चलो फटाफट बताओ। देखो बताओ बताओ फटाफट बताओ, मुझे हर बच्चे का आंसर चाहिए। बताओ भाई, और बच्चा कहां गया? बताओ बताओ फटाफट बताओ। देखो डेफिनेशन हर बच्चे को पता है, ऐसे लॉ जो बताते हैं विच डिटरमाइंस, मतलब which conclude the rights and obligations of the parties to a dispute. Sir किसके क्या अधिकार और किसके क्या ऑब्लिगेशंस है उनको बोलते हैं सब्सटेंटिव। प्रोसीजरल, सर जो राइट्स और लायबिलिटीज उसने बता दिए ना, उनको कैसे एनफोर्स करना है, वो कैसे अचीव होंगे, which prescribes the procedures for the enforcement of rights and obligation of the party to the dispute. एक बात मुझे बताओ, अगर इन केस सब्सटेंटिव लॉ और प्रोसीजरल लॉ में लड़ाइयां हो जाएं, सर कॉन्ट्राडिक्ट करे, तो कौन किसके ऊपर ओवररूल करेगा? बताओ जी बताओ। अगर मान लो, देखो मैं एक एग्जांपल देके आपको समझाता हूं यार सब्सटेंटिव और क्रिमिनल लॉ में डिफरेंस। सुनो इधर ध्यान दो, सुनो सर, मान लो आपने मर्डर कर दिया, सर आपने मर्डर कर दिया, सर उसकी वो ऑफेंस कहां है, पहली बात तो ये, प्लस उसकी पनिशमेंट क्या है। सर ऑफेंस माना जाएगा नहीं माना जाएगा और उसकी पनिशमेंट क्या है, ये कौन बताता है आपको? आईपीसी। सर जिस पार्टी का मर्डर हुआ है उसके फैमिली मेंबर्स या कोई भी इंसान के पास राइट कैसे आएगा, क्या अधिकार है उनके पास, और जिस पर्सन ने किया है सर, जिस पर्सन ने किया है जो एक्यूज्ड है, सर उस पर्सन की क्या ऑब्लिगेशन बनती है, ये कौन बताता है sir? Indian penal code. Sir अब आपको पता है मर्डर करने की ना, मान लो 14 साल सजा है सर, 14 इयर्स। अब सर वो सजा दिलवानी कैसे है सर, इस इंसान को ये जो इसके ऑब्लिगेशन है 14 साल, ये दिलवानी कैसे है सर? आप कंप्लेंट कर सकते हो सर, आप पुलिस रिपोर्ट यानी एफआईआर कर सकते हो, यानी वो procedure, how to reach, how to reach that punishment, how, how to, how to provide that punishment. Sir कैसे हम प्रूव करेंगे कि वो गिल्टी है और कैसे उस इंसान को उस फांसी के तख्ते तक या उस सजा तक पहुंचाएँगे सर, वो सारी चीज किसने बताई है? CrPC, that is procedure. Sir वो प्रोसीजर बताता है कैसे हमें उसको यूज करना है, उस पनिशमेंट को दिलवाना है। जैसे आप सिंपल सी बात मान लो ना यार, कंपनीज एक्ट आप लोग पढ़ते हो सर, कंपनीज एक्ट बताता है सेक्शंस, और सर वो सेक्शंस के अंदर प्रोसीजर्स, जनरल मीटिंग का नोटिस कैसे जाएगा, बोर्ड मीटिंग का नोटिस कैसे जाएगा, पोस्टल बैलेट कैसे होगा, यानी उसका प्रॉपर प्रोसीजर्स सर आप लोग कहां जाके पढ़ते हो? रूल्स में। तो rules are the procedure sections, और एक्ट, कंपनी एक्ट में क्या है सर? Substantive law. बात समझ में आ गई कि नहीं आई? Come on guys. Shikha, thank you for your valuable comment sir, this is the first time I am enjoying the JIGL. अरे अभी तो देखो, अभी तो शुरुआत है, मजा आ जाएगा आप लोगों को। मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूं, सारा दिन JIGL पढ़ोगे, सारी रात JIGL पढ़ोगे, JIGL का भूत सवार हो जाएगा दिमाग पे, मैं आपको वादा करता हूं। ये समझ में आ रही है बात? फटाफट से सर, फटाफट से समझ में आ गया ना? तो ये कहना चाह रहे हैं सर, जैसे कंपनीज एक्ट में सेक्शन पोर्शन सब्सटेंटिव है और जो रूल्स एमसीए ने बनाए सर वो प्रोसीजर है कंपनीज एक्ट में। इसी तरीके से सर आईपीसी सब्सटेंटिव है और उस आईपीसी में जो पनिशमेंट, जो ऑफेंस बताए उनको कैसे दिलवाना है, कैसे वो रेमेडी लेनी है, उसके सारे प्रोसीजर्स हमारे को सीआरपीसी में बताए गए हैं। क्रिस्टल क्लियर ना? चलिए जी, चलिए दोस्तों, चलो तो यही मैंने बोला। अच्छा एक बात और बता दो, अगर procedural law versus substantive law हो जाए तो, मतलब अगर इन दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए तो, कुछ ऐसी जगह जब प्रोसीजर कुछ और बोलता है, प्रोसीजरल लॉ और सब्सटेंटिव लॉ कुछ और बोलता है, तो हु विल प्रिवेल? बिल्कुल बिल्कुल सफिशिएंट है राधिका, सिर्फ रिवीजन के लिए मोर देन एनफ है। और अगर बस आप ये पढ़ लोगे ना, उसके बाद अपना मॉड्यूल या मेरी बुक, रेगुलर बुक भी आती है मेरी, बहुत अच्छी बुक है, अगर आप वो पढ़ोगे ना तो आपको क्रिस्टल एंड क्लियर हो जाएगा सब कुछ। सर इतनी इनडेप्थ में तो कोई मेन क्लास में भी नहीं बताता होगा।
यस सर, बहुत बोरिंग लगता था बट अब इंटरेस्टिंग लग रहा है। बिल्कुल सही बात है यार, बिल्कुल सही। मैं एक बात बोलूं आपको, अगर आप लोगों ने मेरे साथ दिल से ये पढ़ लिया ना, अगर आप लोगों ने दिल से मेरे साथ कर लिया, मैं आपको वादा करता हूं यार, आपको किसी और का समझ में ही नहीं आएगा। फिर आपको सबका ना बस रीडिंग या मजे ही लगेंगे, बस क्या क्या कर रहे हो। मतलब अगर आपने मेरा ना पिन ड्रॉप साइलेंस बैठ के शांति से समझ लिया ना, आपको किसी और का जनरल लॉ समझ में नहीं आएगा यार, आपको मजा ही नहीं आएगा किसी और के में। चलिए चलो भाई, चलो फटाफट से सर बताओ ना, बोलता सब्सटेंटिव लॉ प्रिवेल करेगा। बिल्कुल सर, क्योंकि प्रोसीजरल लॉ को सिर्फ फैसिलिटेट करने के लिए लाया गया था, हेल्प करने के लिए लाया गया था, ना कि ऑब्स्ट्रक्ट करने के लिए, रुकावट पैदा करने के लिए लाया गया है। तो अगर कॉन्ट्रडिक्शन होती है तो सब्सटेंटिव लॉ प्रिवेल करेगा प्रोसीजरल लॉ पे, तो ये प्रिवेल करेगा सर, ये नहीं करेगा। ठीक है ना जी। चलिए जी, चलिए दोस्तों, अगला, अगला प्रोविजन करवाऊं, यहां तक मुझे बता दो sir, civil cases, civil wrong, हमारे सिलेबस में कितने चैप्टर सिविल के लिए हैं, कितने चैप्टर क्रिमिनल के लिए हैं सर, क्या यहां कोई डिफरेंस है सर? सब्सटेंटिव लॉ और क्रिमिनल लॉ जो दोनों अलग-अलग है सर, उनका क्या रोल है, क्या इतना समझ में आ रहा है? बिल्कुल लेता हूं जी, फेस टू फेस। दिल्ली में लक्ष्मी नगर, पटेल नगर दोनों जगह हमारी फेस टू फेस चलती है JIGL का। सर दिन में बहुत नींद आता था लेकिन आज नींद नहीं आया क्योंकि अपनी क्लास होने वाली थी। <laughs> ठीक है जी सर, बट ऐसे कैसे पॉसिबल है, पता नहीं क्या पॉसिबल मना कर रहा है, मेरे को समझ में नहीं आया जी। चले स्टार्ट करें, चलो अब इधर ध्यान दो दोस्तों। सर कुछ चीज मैं कुछ सॉलिड पॉइंट आप लोगों के लिए लिख के लेके आया हूं, मजे करेंगे सर। एक बात मानते हो सर, जो क्राइम है, क्राइम बच्चों सर, जो क्राइम है इज अ सोशल फिनोमिना। वो सोशल फिनोमिना मतलब इवेंट, मैंने इसको इजी लैंग्वेज में करके लिखा है, crime is a social event. Sir क्या समाज में डर पैदा करता है, समाज में टेरर पैदा करता है सर? क्या अगर उसको नहीं रोका गया, अच्छा एक बात बताओ मुझे, क्राइम है क्या सर? जो स्टेट ने, मतलब जो गवर्नमेंट ने, स्टेट का मतलब क्या है, जो गवर्नमेंट ने रूल्स बनाए हैं हमारे लिए, पीपल्स के लिए जो रूल बनाए, लोगों के लिए जो रूल बनाए हैं, अगर कोई उन रूल्स का ब्रीच करता है तो क्या पीस एंड ऑर्डर अफेक्ट होगा? और सर उसके लिए क्या पूरी सोसाइटी अफेक्ट होगी? बोलता crime is a social event. बताओ मुझे समझ में आ रहा है? Crime is a social event. तो क्राइम क्या है? एक सामाजिक इवेंट है, सोशल फिनोमिना है, कोई इंडिविजुअल नहीं है सर। अगर क्राइम होगा तो पूरी सोसाइटी में उसकी चर्चाएं होंगी, उससे डर पैदा होगा, उससे हिम्मत मिलेगी। अगर सर किसी इंसान ने क्राइम कर दिया, मेरी बात और ध्यान से सुनो, मान लो अगर किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, सर मर्डर हमारे बंदे का हुआ है, मारा उसने है, आप कहां से बीच में आ गए पड़ोसी और समाज?
सर हम बैठ के सेटलमेंट कर रहे हैं, लाओ जी एक करोड़ रुपए दे दो, खत्म बात, केस वहां की वहां फारिग हो गया। आंसर इज नो। अगर ऐसा होने लगा तो लॉ मेकर बोलता है नहीं सर ऐसा नहीं हो सकता, अगर ऐसा होने लगा तो फिर तो सोसाइटी में सर हम तो, हम तो बढ़ावा दे रहे हैं ना क्राइम को, फिर तो हर इंसान मारेगा और पैसे हाथ में लेके तैयार खड़ा होगा, ले जी पैसे ले। तो बोल रहे नो आपका नहीं, वो फिर समाज का अपना पर्सनल मैटर बन जाता है। समझ में आया ना? बिल्कुल, done by one person but it affect the whole. Done. कल उसके साथ भी हो सकता है सर। अगली बात ध्यान से सुनो, बोलता है it is a wrong committed by an individual. Sir इस बात को बहुत ध्यान से रखना, बहुत पते की बात लिख रहा हूं मैं। अभी आप लोगों को शायद ये चीज बस नॉर्मल एक लाइन लग रही है, बट ये बहुत पते की बात लिख रहा हूं सर मैं। It is done committed by an individual. इसका मतलब क्या है सर, ये किसने किया है? किसी इंडिविजुअल ने किया है। एक बात मुझे बता दो, एक बात बतला दो यार, इसको ना पहली बात तो एक चीज लिख लो अपने नोट्स में, this is the fundamental, this is the fundamental element of crime. अभी बताऊंगा मैं, अगली हेडिंग वही जाने वाली है, इससे नेक्स्ट हेडिंग। मुझे बताओ, एक बात का आंसर दो, क्या एक जानवर ने कोई क्राइम कमिट कर दिया तो क्या वो भी आईपीसी के अंदर आएगा? सर मान लो रोड पे आजकल गायें बहुत ज्यादा घूमती है, गाय माता, अगर मान लो वो परेशान होके, वो डर के, अगर उसने किसी इंसान को बीट कर दिया और उसकी डेथ हो गई, तो क्या उसके ऊपर भी आईपीसी लग जाएगा? Come on guys, answer is no. Sir ये किसके ऊपर लगेगा? The act must be done by, यानी the wrong must be committed, यानी act must be done by human being. समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बात? Act must be done by human being. Okay, अब एक बात और मुझे समझा दो यार, थोड़ी सी इसमें ना बात, जब बात चली रही है सर, मान लो एक इंसान ने एक इंसान को मारा, बिल्कुल सही बात है सर, एक इंडिविजुअल ने एक इंडिविजुअल को मारा, सर यस आईपीसी लग जाएगा। समझ में आ रही है बात? सर इसने इसका मर्डर कर दिया, आईपीसी लग जाएगा। सर एक इंसान ने, बहुत ध्यान से सुनना, किसी डॉग को मार दिया सर, वो उसके भौंक रहा था उसके लिए, इसके सामने, अभी थोड़े दिन पहले की बात है, तीन चार दिन पहले की, उसने उसको शूट कर दिया सर, इसने इस डॉग का मर्डर कर दिया, उसको शूट कर दिया, क्या आईपीसी के अंदर आएगा? कम ऑन गाइस आंसर दो, क्या वो आईपीसी के अंदर आएगा? बच्चा बोल रहा है हाँ। और बताओ, सारे बच्चा अपना ओपिनियन दो यार, सब बच्चे बच्चे अपना अपना ओपिनियन दो।
चलो जी चलो, कम ऑन, बिल्कुल सही बोल रहे हो कुणाल आप। सर ये चेक करना है किसने किया है एक्ट, किसने डन, कमिट किसने किया है वो चेक करना है, किसके अगेंस्ट हुआ है वो कोई भी हो। सर जिसके अगेंस्ट हुआ है वो पर्सन इंडिविजुअल हो यानी ह्यूमन बीइंग हो, या वो पर्सन एनिमल हो, किसी की प्रॉपर्टी हो, कुछ भी हो सर चलेगा, दौड़ेगा सर दौड़ेगा। समझ में आ गया जी, डन। आगे देखो भाई, तो देखो स्टेट की क्या ड्यूटी बनती है सर, गवर्नमेंट की क्या ड्यूटी है? प्रोटेक्ट करना, protect the interest of persons and property. Sir हमारे समाज, हम लोगों को और हमारी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करके चलना किसकी ड्यूटी बनती है? गवर्नमेंट की। और सर वो कैसे अचीव की जा सकती है वो ड्यूटी? सर बोल रहा है क्रिमिनल लॉ बना के। अगर कोई भी बदमाशी करता है, कोई भी टेरर पैदा करता है सर, उसको क्रिमिनल लॉ के थ्रू डील करके सर उस बदमाशी को डर किया पैदा करके उसको रोका जा सकता है, डर पैदा किया जा सकता है। ट्रेंड एनिमल के केस में हम आईपीसी बोल सकते हैं, बोल सकते हैं ना, वो तो एज ए इंस्ट्रूमेंट यूज किया गया जी, ठीक है जी। आगे देखो, चलो दोस्तों, द कॉन्सेप्ट ऑफ क्राइम, क्या आप मानते हो चेंज होता रहता है टाइम के साथ साथ और प्लेस के साथ साथ? ठीक है ना, as requirement of society. Sir देखो, क्या जब आईपीसी बना उस टाइम बोला गया था जो बच्चा, जो बंदा 18 साल से बड़ा अगर रेप करेगा तो उसको सजा मिलेगी? क्या आजकल आपको नहीं लगता 13-14 साल के बच्चे के अंदर भी इतना दिमाग आ चुका है कि यार वो हर गलत काम कर सकता है? तो यस, डेफिनेशन को चेंज किया गया। अब जो सजा एक 18 साल के बच्चे को मिलेगी वो सजा एक 16 साल के बच्चे को भी, एक 16 साल की उम्र के इंसान को भी मिल सकती है। तो टाइम के साथ साथ, प्लेस के साथ साथ सर क्राइम को चेंज किया जाता है। नहीं, क्राइम की कोई भी डेफिनेशन हमारे आईपीसी के अंदर नहीं दी गई है। Crime is a generic term sir, जो क्राइम है ना एक जनरल टर्म है सर, उसको आईपीसी के अंदर डिफाइन नहीं किया गया है। तो बताओ जी मुझे समझ में आ गए? दो पेज सर हम लोगों ने अपने कंप्लीट कर लिए हैं आज के टारगेट के।
समझ में आया? यस, एक बात ध्यान रखना सर, क्राइम की डेफिनेशन नहीं दी गई, बट आईपीसी में ऑफेंस की डेफिनेशन दी गई है सेक्शन 40 के अंदर। आप लोगों को बहुत छोटे लेवल पे बता रहा हूं, रेगुलर वाले बच्चों को तो मैंने बताया है सर, सेक्शन 41 के अंदर भी ऑफेंस होता है एंड सेक्शन 42 के अंदर भी होता है। बट यस, जिस लेवल पे हमारा आईसीएसए ने दिया है उसके लिए बात करें तो हर वो चीज, हर वो एक्ट, हर वो ऑफेंस जो पनिशेबल हो बाय द कोड, मतलब आईपीसी के अंदर, सर जो भी चीज पनिशेबल है हमारे इंडियन पिनल कोड के अंदर बताई गई है सर, पहली बात तो वो ऑफेंस है, और वो ऑफेंस अगर पनिशेबल है तो माना जाता है सर, सर कोई भी ऐसा एक्ट, कोई भी ऐसी चीज जो पनिशेबल हो आईपीसी के अंदर, सर मान लिया जाएगा वो ऑफेंस है। समझ में आ रही है बात? पक्का? आगे बढ़ो सर, मेरे बात ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना यार, बहुत ध्यान से। अगर मान लो कोई चीज बताई गई है ये ऑफेंस है, बट उसकी पनिशमेंट नहीं बताई गई या बाद में उसकी पनिशमेंट खत्म कर दी गई, तो क्या उसको ऑफेंस मानेंगे? सर ये तो बता दिया सर वो क्राइम है, सर ये चीज गलत है, ये एक्ट जो है ये इलीगल है, ये काम करना गलत है, बट लेटर ऑन या उसकी पनिशमेंट नहीं बताई गई, या तो बाद में हटा दी गई या उसकी पनिशमेंट नहीं बताई गई, तो क्या उसको ऑफेंस माना जाएगा? देखो लैंग्वेज क्या लिखी है, a thing which is made punishable by the code. बताओ भाई बताओ। नो सर नहीं मानेंगे, नो सर नहीं मानेंगे, नो बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। देखो मैंने लिखा है something which is defined but not made punishable will not be considered as an offence. Sir जैसे एडल्ट्री, आज के दिन एडल्ट्री इंडिया में बैन नहीं, बैन मतलब आज के दिन एडल्ट्री इंडिया में गलत तो है, बट एडल्ट्री के लिए कोई पनिशमेंट नहीं दी गई। Extra marital affairs sir India में एडल्ट्री के लिए कोई पनिशमेंट नहीं दी गई। समझ में आ रही बात? पहले दी जाती थी, बट अब इंडिया में एडल्ट्री के लिए कोई भी पनिशमेंट नहीं दी गई। बात समझ में आ रही है? बताओ मुझे समझ में आ रहा है? चलिए यार आगे बढ़ते हैं। तो इसको ऑफेंस नहीं मानेंगे। और सुनो sir, suicide, sir suicide, attempt to commit suicide नहीं सर, जब इंसान मर ही गया तो हाँ सुसाइड करना गलत है, हमारे आईपीसी बोलता है, बट उस ऑफेंस की कोई पनिशमेंट नहीं दी गई तो बोलते हैं सर उसको ऑफेंस नहीं मानेंगे, क्राइम मान लेंगे, लेकिन जब तक उसको पनिशमेंट नहीं दी जाएगी, डिफाइन जरूर कर दिया तो सर उसको क्या नहीं माना जाएगा, हाँ, एडल्ट्री के ग्राउंड पे हम डाइवोर्स ले सकते हैं, वो बात एक अलग है। Adultery is a ground for divorce, but adultery is not a ground of punishment. Police से पिटवा सकते हो, बट सर इसके बेस पे आप पनिशमेंट नहीं दिलवा सकते, उसको जेल नहीं दिलवा सकते। अब समझ में आ रहा है जी? और बढ़ो आगे। ऐसे ही सर पनिशमेंट सुसाइड की नहीं है, but attempt to commit suicide की सर पनिशमेंट है। तो यस सर, इसको ऑफेंस माना गया है 309 में अप टू 1 ईयर, एक साल तक की सर इसमें जेल हो सकती है। वैसे तो इसकी भी एक्सेप्शन होती है, अगर वो डिप्रेशन में आके अगर ऐसा करता है तो उसकी भी एक्सेप्शन है, हर जगह हर चीज की एक्सेप्शन होती है देखो यार लो में तो। बट एक बात बोली गई है सर, वो आईपीसी के अंदर ऑफेंस है क्योंकि उसकी पनिशमेंट दी गई है, इसलिए बोला गया है। उसमें ब-, अरे मरे हुए इंसान को क्या आप जेल दोगे? मतलब कोई इंसान ने सुसाइड ही कर ली तो उसकी क्या पनिशमेंट होगी? मतलब उसको मरे हुए को लेके आएँगे उठा के, लेकिन उसने अटेम्प्ट किया, अभी मरा नहीं, तो उसकी जेल है। इसलिए ना सर लॉजिक, ये ऑफेंस है वो ऑफेंस नहीं है। यस दिस इज ऑफेंस। चलो दोस्तों <laughs> कहते भाई प्रूफ कैसे करोगे, प्रूफ कैसे करोगे? इधर देखो ध्यान दो सर, जो हमारा आईपीसी है वो एक सब्सटेंटिव लॉ है, वो बताता है, पहली बात तो ये बताता है कि कौन सा एक्ट है जो ऑफेंस बनेगा एंड उसकी पनिशमेंट बताता है। पता है ना आप लोगों को इस बात का? तो, तो आईपीसी आपको ऑफेंस के बारे में भी बताता है और ऑफेंस की पनिशमेंट के बारे में भी बताता है। डन ना? <laughs> पता है हर चीज के ना अलग-अलग पहलू होते हैं। अगर आप किसी को डराने के लिए सुसाइड कमिट करते हो, आपको पता है मैं मरूँगा तो नहीं, बट आप ना ऐसा काम करते हो किसी को ब्लैकमेल करने के लिए, देख हाँ कर दे, हाँ कर दे, नहीं तो मैं मर जाऊँगा, समझ रहे हो? हाँ समझ तो गए होगे ना, हाँ तो कर लो ना, किसने रोका निखिल? तो एक बात बताओ, जैसे आप किसी को ब्लैकमेल कर रहे हो, मैं अपनी सुसाइड कर लूँगा अगर तूने हाँ नहीं की, तूने शादी के लिए हाँ नहीं की, तूने मेरा ऑफर एक्सेप्ट नहीं किया, बात समझ में आ रही है? ठीक है ना? चलिए जी, चलो चलो दोस्तों, तो ऐसे ही ना आईपीसी के दो काम होते हैं सर। पहले तो ये बताएगा कौन सा एक्ट ऑफेंस है और उस एक्ट की कितनी पनिशमेंट है। एंड वर्ड है, अगर सिर्फ ऑफेंस बता दिया उसकी पनिशमेंट नहीं बताई तो सर वो आईपीसी के अंदर ऑफेंस नहीं माना जाएगा।
बच्चा बोल रहा हाँ कर दे नहीं तो नस काट काट लूँगा। यस सर एकदम समझ गए जी। और अभी बताऊँगा 511 भी अटेम्प्ट के बारे में बताऊँगा, टेंशन ना लो। चलो जी आगे बढ़ो। सर सीआरपीसी एक प्रोसीजरल प्रोसीजरल लॉ है, वो जो आईपीसी के अंदर लिखा है उसको इंप्लीमेंट करने के बारे में बताता है, बट सिर्फ आईपीसी में नहीं, उससे भी ज्यादा जब आएगा जब मैं बताऊँगा। आगे बढ़ो दोस्तों। हाँ सर ये नाटक बहुत होता है। <laughs> और बताओ समझ में आ गया सर? मस्ती मस्ती में बेसिक पूरा कर दिया सर, मस्ती मस्ती में आईपीसी का बेसिक कर दिया जी। कैसा फील आ रहा है? और बताओ, ठीक हो? पूरा अच्छे से फील आ रहा है, मजा आ रहा है? अरे ऐसे एग्जाम्पल्स ना रेगुलर क्लास में भरे पड़े होते हैं, मतलब हर टॉपिक पे एग्जाम्पल। आपको पता है रेगुलर क्लास मैंने थर्टीन फोर्टीन क्लास ली है टू टू आवर्स, मतलब कम से कम छब्बीस सत्ताईस घंटे का आईपीसी मैंने अपने रेगुलर बैच में लिया विदाउट वेस्टिंग एनी बकवास, मतलब कोई बकवास नहीं की है मैंने वहाँ, और बिल्कुल बढ़िया। अच्छा एक बात बताओ, कितना बच्चा लेट के पढ़ रहा है? सच बताओ, सच बताओ। देखो वो बच्चा तो मुझे दिख रहा है कि लेट के पढ़ रहा है, नलायक है ये। बताओ मुकुल लेट के पढ़ रहे हो ना? हिमांशु, सिमरन, सब बच्चा लेट के पढ़ रहा है ना? सच्चा सच्चा बताना। बस एक आनंद है, आनंद जो डांस कर रहा है, मतलब वो बच्चा एक्टिव है, और सारा लेट के पढ़ रहा है ना। सो गए हो? कोई बात नहीं आनंद, कुछ नहीं निकला है, क्या टेंशन ले रहे हो? टेबल चेयर पे, अच्छा सिमरन बोल रहे टेबल चेयर पे पढ़ रहा है। मी परवीन चौधरी नलायक, एग्जामिनर भी फिर लेट लेट के ही मार्क्स देगा फिर आपको। आनंद डांस कर रहा है, अरे कोई बात नहीं अनंत भाई, कोई बात नहीं। No sir, no sir, no sir. देखो पाप लगेगा, मैं बता रहा हूँ। देखो पाप, मैं कभी आप लोगों को ऐसा तो नहीं दूँगा कि कम मार्क्स आएँगे, बट जो बच्चा लेट के पढ़ रहा है ना उसको मैं बता रहा हूँ सर पीछे दाना निकल जाएगा, फुंसी निकल जाएगी पीछे। फिर देखना फिर कैसे लेटोगे, फिर रात को भी लेटने में रहोगे। पहले नींद आ रही थी सर, बट क्लास से उड़ गई, लाइब्रेरी में है। चलो जी चलो दोस्तों बढ़ू आगे। सर अब एक बात मुझे बताओ, सुनो मेरी बात ध्यान से, छोड़ो किताबी ज्ञान यार, बात करेंगे प्रैक्टिकली। क्या आपको एक बात नहीं लगती?
सुनो इधर, सुनो, एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ, बहुत ध्यान से यार, बहुत ध्यान से सुनो, इधर देखो सर, एक लॉ बनाया जाता है। देखो लॉ कौन बनाता है ये आपको सबको पता होगा ना। अगर मैं यूनियन कंट्री वाइज बात करूं तो पार्लियामेंट, एंड अगर मैं स्टेट वाइज बात करूं तो कौन? State legislature. सुनो, देखो इधर, इधर ध्यान दो, इधर ध्यान दो, इधर ध्यान दो। सर आप मुझे एक बार स्टेट लेजिस्लेचर तो छोड़ दो, एक मिनट के लिए छोड़ दो, क्या आप मुझे एक बात बताओ, अगर कोई भी सेंट्रल एक्ट की बात करूं मैं, सेंट्रल पूरे राज्य पे जो, पूरे कंट्री पे जो एक्ट लगेगा सेंट्रल एक्ट, आप मुझे एक बात बताओ यूजुअली वो एक्ट कहां एप्लीकेबल होना चाहिए? मतलब ऑर्डिनरीली कोई एक्ट बनाती है पार्लियामेंट तो उसकी सर जुडिक्शन, अथॉरिटी, पावर कहां तक है सर हमारी पार्लियामेंट की? मुझे बताओ, क्या पाकिस्तान के लिए लॉ बना सकते हैं? क्या पाकिस्तान के लिए लॉ बना सकते हैं जी? कम ऑन सर, यूजुअली जो लेजिस्लेचर लॉ बनाता है उसकी पावर, उसकी जुरिडिक्शन सर वो कहां तक है, दायरा कहां तक होता है सर यूजुअली लॉ का, कहां वो एप्लीकेबल होता है sir law usually? Whole country या दूसरों की भी कंट्री में घुस जाता है? मतलब जनरली इंडिया में या कहीं पे भी कोई भी लॉ बनता है सर, यूएसए ने कोई लॉ बनाया, क्या वो हमारे ऊपर या इंडिया में आके लगेगा? बताओ मुझे। तो बोलता है सर जनरली जो लॉ बनाया जाता है ना वो within the territory of country, within the territory या within the judicial boundary of the country. बात समझ में आ रही है? टेरिटरी, उसकी चार दीवारी तक सर वो लॉ लगता है यूजुअली। बट सर जो हमारा भारत का इंडियन पीनल कोड है ना, इंडियन पीनल कोड सर आजादी से पहले का लॉ था 1860, सब बच्चा जानता है, इसलिए वर्ड है इंडियन पीनल, मतलब सर जो ऑफेंसेस को भी बताता है और उसकी पनिशमेंट के बारे में बताता है, ठीक है ना। 1860 का कोड है सर, उससे पहले का लॉ बनाया हुआ है, अंग्रेजों ने बनाया था। डिफरेंशिएट क्रिएट करने के लिए सर उसके आगे नाम डाल दिया, इंडिया पे लगेगा, इंडियन है। अब मुझे बताओ, एक बात ध्यान दो, एक बात सुनो इधर, सर जुरिडिक्शन का मतलब यहां जुरिडिक्शन ऑफ लॉ की बात हो रही है, कोर्ट की बात नहीं हो रही जुरिडिक्शन की। सर अथॉरिटी, पावर, जहां जहां हमारा लॉ लग सकता है। अब इधर ध्यान देगा सारा बच्चा। सर मैं ना, मतलब हमारे आईपीसी ने, हमारे मॉड्यूल ने और मैं ना इसको किस बेसिस पे डिफाइन करना चाहता हूं, on the basis of its applicability. Sir jurisdiction को मैं किसी भी लॉ के जुरिडिक्शन को उसकी एप्लीकेबिलिटी के ऊपर बेस रख के, ग्राउंड रख के, उस बेस पे आपको समझाना चाहता हूं। सर दो ग्राउंड पे, दो बेसिस पे सर हम ये आईपीसी लगेगा। सर दो बेसिस पे आईपीसी लगेगा। पहला, इसको सर करेक्ट कर लेना एक बार, जियोग्राफिकल कर लेना। पहला सर जियोग्राफिकल एरिया, सर दायरा, जमीन, पानी, हवा, मतलब आसमान, जमीन, पानी। सर बोल रहे geographically, geographically, territorially wise, territorial. Sir jurisdiction का मतलब यहां क्या है, टेरिटरी वाइज। सर कहां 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 इंडिया का लॉ लगेगा। दूसरा sir subject matter, subject sir किस किस सब्जेक्ट के ऊपर लगेगा। तो सर ये दो ऐसी चीजें हैं जो बताती है जुरिडिक्शन क्या है किसी भी लॉ की। सर कहां लगेगा, सर कई बार किसी किसी लॉ में बोला गया था ना पहले, जब तक 370 था, whole India except the state of Jammu and Kashmir, except Sikkim, except Assam. क्या मुझे बताओ बहुत सारी जगह लॉ में पढ़ने के लिए मिलता है कि यहां यहां ये लॉ नहीं लगेगा, अदरवाइज पूरे इंडिया में लगेगा। तो क्या हम उससे बोल सकते हैं sir this is the geographical jurisdiction. दूसरा सर किस किस चीज पे, सर ये गुड्स पे लगेगा, सर ये पर्सन्स पे लगेगा, सर ये प्रॉपर्टी पे लगेगा, जैसे कंपनी एक्ट कंपनी पे लगेगा, सर ये किस किस चीज पे लगेगा, सर सब्जेक्ट मैटर। सर ये दो ऐसी चीजें होती हैं जो किसी भी लॉ की जुरिडिक्शन के बारे में बताती हैं, जुरिडिक्शन के बारे में बताती हैं। समझ में आ रहा है पक्का? सर बात करते हैं, अगर मैं इसकी बात करूं जियोग्राफिकल एरिया वाइज, सर जो लोग within India, within the territory of India, Bharat की टेरिटरी में लगेगा सर, उसको नाम दिया जाता है, उस लॉ को नाम देता है इंट्रा, इंट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन। और जो लॉ इंडिया के बाहर भी लगेगा, हां जी आईपीसी इंडिया के बाहर भी लगता है, ये स्पेशल लॉ है सर इस चीज के लिए। इंडिया के बाहर भी अगर कोई गुनाह करेगा ना, क्राइम करेगा, और वो क्राइम इंडिया में पनिशेबल होना चाहिए, अगर उनकी कंट्री में वो पनिशेबल नहीं हुआ और वो इंडिया में पनिशेबल है तो इंडिया में आके सर उसकी पनिशमेंट मिलेगी। एग्जाम्पल दूंगा, टेंशन मत लो, एग्जाम्पल दूंगा, एग्जाम्पल से माइंड में सेट करूंगा, तुक्के नहीं लगाएंगे। अब बोल रहा है ऐसा लॉ जो आउटसाइड इंडिया भी एप्लीकेबल हो, अगर आपने कोई गुनाह इंडिया के बाहर जाके किया है, आप इंडिया के इंडिया के सिटीजन हो और इंडिया के बाहर जाके कोई गुनाह करके आते हो, तो सर यस भारत में आके उसकी सजा मिलेगी। ओ my God sir, Bharat का लॉ विद इन इंडिया, सर किस किस पे लगेगा? सर भले ही इंडिया में रहने वाले लोग ने किया हो, इंडियन नेशनल ने, या किसी बाहर वाले फिरंगी ने भारत में आके अगर कोई भी गलत काम किया है जो हमारे आईपीसी के अंदर ऑफेंस है। सर क्या किया है जो हमारे आईपीसी के अंदर ऑफेंस माना गया है, कोई ऐसी मिस्टेक, ऐसा रॉन्ग, कोई रॉन्ग कंडक्ट किया है जो सर हमारे आईपीसी के अंदर पनिशेबल है, तो सर मान लिया जाएगा दिस इज इंट्रा टेरिटोरियल, और जो बाहर भी लगेगा आउटसाइड द टेरिटरी उसको एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन। सर ये सेक्शन 2 के अंदर, ये 3 और 4 के अंदर डिफाइन किया गया है। समझ में आ गया? इधर देखो सर, फटाफट देखो, फटाफट देखो, इधर देखो, इंट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन का मतलब क्या है? Where a crime under Indian Penal Code is committed within the territory of India. Where a crime under Indian Penal Code is committed within the territory of India, the IPC applies. समझ में आ रहा है ना सर? इंटर टेरिटोरियल, अगर कोई भी इंडिया की टेरिटरी के अंदर अगर कोई भी क्राइम कमिट किया जाएगा तो बोल रहे हैं सर आईपीसी अप्लाई हो जाएगा। सर अभी मैं बात करूँगा टेरिटरी ऑफ इंडिया का मतलब क्या होगा, वो भी बताया गया है sir. Sir and the court, जो इंडियन कोर्ट्स है, can try and punish. Sir case चलाएँगे और पनिश करेंगी इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट, इस चीज को बिना ध्यान में रखे दैट द पर्सन जिसने वो कमिट किया है sir crime is an Indian national या फॉरेनर। सर जिस पर्सन ने वो क्राइम किया है वो इंडियन नेशनल है या वो फॉरेनर है। समझ में आ रही है बात? तो सर जिस इंसान ने क्राइम किया है वो भारत का है या इंडिया के बाहर का है, उसकी बात कर रहे हैं। तो एक बात ध्यान से सुन लो, अगर इंडिया में क्राइम हुआ है, अगर इंडिया में क्राइम हुआ है, भले वो इंडियन ने किया है भले वो फिरंगी ने किया है, अगर भारत में, भारत की चार दीवारी के अंदर कोई भी क्राइम किया गया है, अब what is the meaning of India, territory of India, वो मैं अभी बताऊँगा आपको। तो मान लिया जाएगा सर, मान लिया जाएगा अगर ऐसा हुआ है सर वो इंट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन के अंदर है। Sir what is the meaning of territory of India? As per territorial jurisdiction under article 1 clause 3। Sir article 1 of the constitution के अंदर बोला गया है सर इंडियन टेरिटरी का मतलब 29 स्टेट्स एंड 9 यूनियन टेरिटरीज। सर ये बोला गया सर हमारा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन है। समझ में आ रही बात? ये क्या बोला गया हमारा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन है। सर पानी के लिए भी तो टेरिटरी होती है ना, देखो 12 नॉटिकल माइल्स, 24 नॉटिकल माइल्स, तो बोला टेरिटोरियल वाटर जो हमारा है सर वो भी काउंट कर लो। सर पानी, जहाँ तक पानी की सीमाएँ हमारा टेरिटोरियल वाटर चलता है ना, शायद I guess 24 nautical miles, तो वहाँ तक सर ये होगा। तीसरी चीज, कोई भी एयरक्राफ्ट या शिप सर उसमें कैसे नापे जो हवा में उड़ रहा है एयरक्राफ्ट या शिप?
Owned in India sir वो एयरक्राफ्ट या शिप या तो भारत ने खरीद रखा हो या भारत में रजिस्टर हो, या तो इंडिया ने खरीद रखा हो या इंडिया में रजिस्टर हो। और अगर सर इंडिया में कोई रजिस्टर होता है तो उसके ऊपर फ्लैग लग जाता है इंडिया का। अगर कोई भी शिप भले वो इंडिया में खरीदा हुआ है नहीं है, बट अगर इंडिया में रजिस्टर करवा दिया कि सर ये इंडिया में जाएगा आएगा, तो सर उसके ऊपर क्या हो जाता है, फ्लैग लग जाता है। समझ में आ रही है बात? उसके ऊपर क्या लग जाता है जी, फ्लैग लग जाता है। अच्छा बच्चा बोल रहा है सर ये 12 नोटिकल माइल्स होगा, वो देख लेना यार एक बार, जो भी नोटिकल माइल्स तक चलेगा वाटर, टेरिटोरियल वाटर। ठीक है जी, बात समझ में आ गई। तो एक बार मुझे इंट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन एक बार दोबारा से बिना पढ़े बोलेंगे सर, अगर कोई भी क्राइम कमिट हुआ है within the territory of India तो आईपीसी लग जाएगा। मतलब कि भारत की कोर्ट ट्राई कर सकती है और पनिश कर सकती है उस इंसान को बिना ये सोचे वो इंडिया का है या फॉरेनर है, सर उसके ऊपर केस चल जाएगा। सर टेरिटरी ऑफ इंडिया का मतलब within the territorial jurisdiction under article 1 of the constitution, territorial water या कोई भी एयरक्राफ्ट या शिप जो ओन्ड या रजिस्टर्ड इन इंडिया हो सर उसमें लग जाएगा। समझ में आ गया जी? चलिए अब एक बात मुझे बताओ बहुत ध्यान से, मैंने आगे लिखा है बट मेरी बात ध्यान से सुनना भी आप लोग, बहुत ध्यान से सुनना। सर मान लो कोई फॉरेनर है, कोई फिरंगी है, बहुत ध्यान से सुनना यार, ठीक है जी, ये 28 कर लो और 8 कर लो, ठीक है। कोई फॉरेनर है सर, कोई फिरंगी है, फिरंगी, इधर सुनो ध्यान से सर, कोई फिरंगी है, कोई बात नहीं जी, एक बार आप वेरीफाई कर लेना कितनी है, एक बार प्लीज क्रॉस वेरीफाई कर लेना, 8 है 9 है, चलता रहता है, मतलब वो एक बार देख लेना, मैंने लेटेस्ट नहीं चेक किया है मैंने एक बार, तो वो लोग आप एक बार देख लेना। अब देखो सर, मान लो कोई फिरंगी इंडिया में घूमने आया, कोई विजिट किया किसी ने इंडिया में घूमने आया, सर वो बोलता है, सर वो बोलता है कि सर मेरी कंट्री में तो ड्रग्स अलाउड थे लेकिन इंडिया में अलाउड नहीं थे, तो क्या एक बात, अच्छा एक बात बताओ, अब अगर उसने ये काम कर दिया इंडिया में आकर, अगर उसने काम कर दिया जो इंडिया में ऑफेंस है सर, जो इंडिया में पनिशेबल है, ऑफेंस है और उसकी पनिशमेंट दी गई है, तो क्या वो ये बोल के सर मुझे तो पता ही नहीं था, मुझे तो यही नहीं पता था, मुझे तो यही नहीं पता था। अभिषेक, अगर आप जेन्युइन स्टूडेंट हो ना, अगर आप जेन्युइन स्टूडेंट हो तो जाओ और अपना ना सॉफ्टवेयर ओपन करो और चेक करो उसके अंदर क्या आप लोगों को अपलोडेड नहीं है। इवन मैं तो कहूँगा जो लेटेस्ट बैच के भी लेक्चर है ना, मैंने वो भी उसके अंदर डाल दिए। तो प्लीज यार, प्लीज जो आप इधर उधर के इंस्टीट्यूट के बच्चे आके यार यहाँ पे र्यूमर क्रिएट मत करो प्लीज यार, वरना मुझे ना लाइव चैट ऑफ करनी पड़ेगी अगर आप यही हाल रखोगे तो। यहाँ मैं इतनी देर से इग्नोर करे जा रहा हूं, इग्नोर करे जा रहा हूं, एक बार जाओ और चेक करो उसके अंदर कितने लेक्चर्स अपलोडेड हैं। तो इधर ध्यान करो, इधर ध्यान दो सर अगर वो फॉरेनर ये डिफेंस ले सकता है, सर मैं तो अवेयर ही नहीं था, सर मुझे तो पता ही नहीं था, सर मुझे तो पता ही नहीं था, सर मेरी तो नॉलेज में ही नहीं था कि इंडिया में ऐसा कुछ नहीं होता है, क्या वो ये एक्सक्यूज ले सकता है? कम ऑन गाइस, बहुत इजी लैंग्वेज में बात कर रहा हूं, क्या वो एक्सक्यूज ले सकता है? नहीं बोल सकता। सर एक केस आया इससे रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, बिना पढ़े बोलेंगे, Mubarak Ali Ahmed versus state of Maharashtra, Mubarak Ali Ahmed versus state of Maharashtra, state of Maharashtra. तो ये कोई डिफेंस नहीं ले सकता ये बोल के सर मैं तो फॉरेनर हूं, मुझे नहीं पता था कि ये इंडिया में रॉन्ग है, सर मेरी कंट्री में ये रॉन्ग नहीं था, वहां ऑफेंस नहीं था, वो एक्सक्यूज नहीं ले सकता। इंपॉर्टेंट केस है सर, इस केस को इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, इंपॉर्टेंट मार्क्स कर, मार्क कर लेना sir. Ignorance of law is not an excuse. तो इस केस लॉ का क्रक्स यही था, ignorantia juris non habet, ignorance of law is not an excuse. तो इस केस लॉ ने स्टेट ऑफ बॉम्बे ने भी यही बोला, सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये जरूरी नहीं है सर किसी भी लॉ को उनकी कंट्री में पब्लिश होना या उन लोगों को पता हो, हमें कोई मतलब नहीं है, इंडिया का कोई लॉ है हम आपकी कंट्री में क्यों पब्लिश करें, बस हमारे नोटिफिकेशन ऑफ ऑफिशियल गैजेट के अंदर डाल दिया जाए और हमारे लोगों को उसके बारे में पता हो सर, यहां उसको पब्लिसाइज कर दिया जाए, हमें मतलब नहीं आप बाहर वाले अगर इंडिया में आ रहे हो, इंडिया से होते हुए जा रहे हो, मान लिया जाएगा सर सबको पता है, मान लिया जाएगा सबको इस चीज की नॉलेज थी। समझ में आ गया जी? मान लिया जाएगा हर बच्चे को इस चीज की, हर इंसान को इस चीज की नॉलेज थी। Is it okay? तो in simple word we can say that no advantage is given to the foreigner on the basis of non aware of law या नॉन अवेयरेंस ऑफ। डन। क्या मुझे बताओ क्लियर हो गया जी? क्या इंट्रा टेरिटोरियल इन डेप्थ पूरा का पूरा हर बच्चे को क्लियर हुआ? कम ऑन गाइस, क्या इन डेप्थ हर बच्चे को क्लियर हुआ? मुझे बता दो, कोई डाउट हो किसी बच्चे को, हम लोग रुकेंगे, अदरवाइज सर मैं आगे बढ़ता हूं। और बताओ सर कोई डाउट? यस सर क्लियर हुआ, फटाफट से बता दो सर। बिल्कुल पढ़ के जाना पड़ेगा परवीन, अगर आप कंट्री से बाहर जा रहे हो, जैसे ना बहुत सारी कंट्रीज में ना घास फूस अलाउड नहीं होता, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, जैसे हम सही कई बार देखते हैं ना एप्पल, ये घास फूस तुसे के अंदर ये एप्पल एक स्पेशल टाइप ऑफ ग्रास के अंदर एप्पल आता है, वहां की कंट्री में अलाउड नहीं है। अगर आप वहां जाते हो ये चीज लेके जाते हो तो आपके ऊपर फाइन लगेगा। Go ahead.
खून में समा गया सच में। दैट्स ग्रेट यार, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। चलो दोस्तों, चलो इधर ध्यान दो सर, इसकी ना पाँच एक्सेप्शन है, पाँच एक्सेप्शन है सर इस जुरिडिक्शन की, पाँच एक्सेप्शन है। बोलते एक बात बोली जाती है, ये जो हमारा आईपीसी है ना, ये सबके ऊपर इक्वल लगता है, इक्वेलिटी है सर, ये लॉ सबके लिए एक समान है, सबके लिए एक समान है सर। मतलब कानून की नजरों में, लॉ की नजरों में सारे लोग एक बराबर हैं, इनइक्वालिटी नहीं है। अगर प्राइम मिनिस्टर भी क्राइम करता है उसको भी वही सजा मिलेगी खून की, और अगर पियोन करता है तो उसको भी वही सजा मिलेगी। तो लॉ की नजरों में कहां सर जो जो केस लॉ मैं लिखवा रहा हूं ना वो लर्न कर लेना सर। जो केस लॉ जैसे मैंने यहां लिखवाया है इसको बार बार रिवाइज करना। Mubarak Ali Ahmed versus state of Bombay, बिल्कुल इजी, इसका क्रक्स निकाल के मैंने आपको दे दिया सर। इन जनरल आईपीसी बोलता है मेरी नजरों में सारे लोग एक समान है, सबको एक समान सजा मिलेगी, इनइक्वालिटी नहीं होगी किसी के साथ भी। इधर ध्यान दो सर, लेकिन पाँच एक्सेप्शन है, क्या पता एग्जाम में यही पूछ ले, what are the five exceptions of the above jurisdiction. मतलब जो ऊपर बोला गया कि सबके लिए एक बराबर है सर, उसके पाँच एक्सेप्शन है, या बाहर वाले लोगों की पाँच एक्सेप्शन है सर। प्रेसिडेंट या गवर्नर जब तक वो अपना ऑफिस होल्ड करते हैं ना, आर्टिकल 361 क्लोज 2 के अंदर सर रिलैक्सेशन दी गई है। सर प्रेसिडेंट या गवर्नर को जब वो अपना पोजीशन होल्ड करते हैं, अगर उस टाइम सर उन्होंने कुछ ऐसा गलत काम कर दिया, कोई रेप कर दिया, कुछ गलत काम कर दिया, सर उनको उस पोजीशन होल्ड करते टाइम पे सजा नहीं दे सकते। पहले सर उन लोगों को वहाँ से रिजाइन करवाना पड़ेगा, उनको रिमूव करना पड़ेगा, एंड then उसके बाद उनको पनिशमेंट दी जाएगी। फॉरेन सॉवरेंस, जो बाहर से लोग आते हैं एक तरह से फॉरेन सॉवरेंस, एम्बेसडर, डिप्लोमेट्स, इसको मैं अंदर जाके नहीं समझाऊँगा यार, इसको आप लोग पढ़ते रहना, क्योंकि फिर सारी चीज करवाऊँगा तो फिर चैप्टर पूरा ही नहीं होगा यार। एलियन एनिमी, जब युद्ध होता है तो बाहर वाले लोग जब इंडिया में आते हैं, बट ऐसा नहीं कि वो युद्ध करने आए, जैसे मान लो यूक्रेन के अंदर रशिया आ गया सर युद्ध करने के लिए। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर मान लो रशिया के जो सैनिक है उनकी कंट्री के अंदर सिर्फ अपनी वॉर से रिलेटेड काम कर रहे हैं, रिलेटेड टू वॉर मार रहे हैं सर, वो तो ठीक है, उसके लिए उसको सजा नहीं मिलेगी। बट अगर वो वहाँ के अदर देन वॉर, मान लो रेप करते हैं, चोरी करते हैं, अगर ऐसे काम करते हैं मिलिट्री पर्सन, तो मान लिया जाएगा सर वो एक्सेप्शंस के अंदर नहीं आएँगे और उनको भी आईपीसी के अंदर सजा मिलेगी। ऐसे ही फॉरेन आर्मी सर, वहाँ की गवर्नमेंट से अप्रूवल लेके हमारी कंट्री की यहाँ सीखने आए हैं, समटाइम होता है ना अभ्यास करने के लिए एक दूसरी कंट्री में आते हैं, तो सर उन लोगों को अगर यहाँ आके वो किसी को मार देते हैं तो सर उसकी सजा नहीं मिलेगी, क्योंकि सर वो परमिशन लेके आए हैं सर, स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स वगैरह वहाँ के। ठीक है जी सर, प्लीज इन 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 सारे पॉइंट्स को ना, ये मान लो जैसे जॉर्ज बुश इंडिया में घूमने के लिए आए थे, ओबामा इंडिया में घूमने के लिए आए थे, ठीक है, उन लोगों की बात कर रहे हैं, फॉरेन सोवरेंस। और ज्यादा डिटेल में यार इसको आप आराम से पढ़ते रहना, ठीक है भाई। जय जय भाई खान क्लियर, जो स्पेशल जैसे घूमने के लिए आते हैं। चलिए भाई, एक्स्ट्रा टेरिटोरियल का मतलब होता है आउटसाइड एंड बियॉन्ड, मतलब आउटसाइड इंडिया, इंडिया के बाहर सर।
आउटसाइड इंडिया। हाँ जी बिल्कुल, 370 अब हट गया तो सब कुछ अब इंडिया में ही मतलब माना जाएगा ना, पहले तो नहीं लगता था। चले भाई आगे बढ़े। एक्स्ट्रा इंडिया के बाहर देखो, अब तक तो हमने ये पढ़ा चाहे फिरंगी हो चाहे इंडियन हो, अगर वो इंडिया में आके कोई गलत काम करते हैं तो उस पर आईपीसी लग जाएगा। अब बात कर रहे हैं सर अगर इंडिया से बाहर कोई काम हुआ है, आउटसाइड इंडिया अगर कोई भी गलत काम हुआ है सर उस पर भी आईपीसी लग जाए। बोल रहे किसने किया है, अब वो ध्यान दे, देने वाली बात है, सॉरी किसने किया है, किसने किया है सर? एम्बेसीज होती हैं जी, एम्बेसीज शिखा, हर एम्बेसडर्स ना एम्बेसी होती हैं, जैसे राजदूतावास, जैसे दिल्ली में बहुत सारी एम्बेसी हैं बाहर वाली कंट्रीज की, जहाँ से जाके आप वहाँ का पासपोर्ट, जहाँ का वहाँ का वीजा अप्लाई करवाते हो सर एम्बेसीज में जाके। हर कंट्री की, हर कंट्री के अंदर एम्बेसी होती है सर। अब देखो सर सेक्शन 3 एंड 4 सर, किस पर्सन के अगर इंडिया से बाहर जाके किसी ने क्राइम किया जब ये लगेगा सर आईपीसी। कोई भी सिटीजन, इंडिया के नागरिक ने अगर ऑफेंस किया है, ऑफेंस कौन सा था जो सेक्शन 40 में बताया गया नहीं, डिफाइन किया गया और जो पनिशमेंट हो सर, या तो कमिट कर दिया या अटेम्प्ट कर दिया इंडिया के बाहर जाके, मान लिया जाएगा sir any citizen of India, any citizen of India अगर इंडिया से बाहर जाके कोई भी ऑफेंस करता है तो मान लिया जाएगा सर हमारा आईपीसी लग जाएगा। हाँ जी दिल्ली में है सारी, इधर ध्यान दो, एनी पर्सन, एनी पर्सन कहां करता है वो, किसी भी शिप या एयरक्राफ्ट के ऊपर, लेकिन वो शिप या एयरक्राफ्ट क्या थी, रजिस्टर्ड इन इंडिया, याद है ना, वो शिप या एयरक्राफ्ट क्या थी सर, भारत में रजिस्टर्ड थी, भले भारत की ओन्ड है नहीं है, बट इंडिया का फ्लैग लगा था सर इसके ऊपर। तो कोई भी शिप या एयरक्राफ्ट सर, कोई भी पर्सन, चाहे वो इंडियन है चाहे वो फॉरेनर है, कोई भी पर्सन अगर किसी शिप या एयरक्राफ्ट में गुनाह करता है, क्राइम करता है, और वो शिप या एयरक्राफ्ट इंडिया में रजिस्टर्ड थी, चाहे भले वो कहीं पे भी है सर, अमेरिका में है, यूके में है, कहीं पे भी है, अगर किसी शिप या एयरक्राफ्ट के ऊपर कुछ गुनाह किया जाता है तो मान लिया जाएगा, मान लिया जाएगा भाई साहब कि उसने गलत काम किया है और उसमें इंडियन कोर्ट, आईपीसी के अंदर इंडियन कोर्ट अभी पढ़ाया था ना, उसके ऊपर ट्राई कर सकती हैं एंड उसको पनिश कर सकती हैं भारत में लाके। समझ में आ गया? थर्ड पार्टी सर, कोई भी पर्सन एनी पर्सन, भले वो इंडियन है भले वो फॉरेनर है, लेकिन क्या किया, आउटसाइड इंडिया बैठ के उसने सर कोई भी ऐसा ऑफेंस किया, कैसा ऑफेंस किया, या तो कमिट किया या अटेम्प्ट किया, कैसा, जो कंप्यूटर रिसोर्सेज से रिलेटेड है sir, computer, computer network, computer software, computer hardware, sir उनको हैक करना, वायरस लाना, लोकेटेड इन इंडिया। सर कोई भी कंप्यूटर रिसोर्स इंडिया में लोकेटेड है, इंडिया के बाहर बैठ के उसको हैक करना, उसके लिए गलत काम करना, सर बोला जाएगा सर ये सारे एक्टिविटीज हमारे एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन में आ जाएंगे। एनी सिटीजन ऑफ इंडिया, अगर इंडिया से बाहर जाके आउटसाइड इंडिया जाकर कोई गलत काम करता है जो ऑफेंस है, सर कोई भी इंसान जो शिप या एयरक्राफ्ट में, भले वो इंडियन है फॉरेनर है, तो ये लग जाएगा। और कोई भी बाहर वाला इंसान अगर कंप्यूटर से रिलेटेड छेड़छाड़ करता है तो उस पर भी ऐसा लग जाएगा। समझ में आ रहा है बात? तो लिख लेना हैकिंग वगैरह जो भी आपको लिखना है, फिशिंग, हैकिंग। एग्जाम्पल दूं, मुझे बताओ यार, एग्जाम्पल दूं एक दो, इनके एग्जाम्पल दूं एक दो, या चल जाएगा काम? Come on guys answer me, example दूं या चल जाएगा काम? बताओ बताओ बताओ। बिल्कुल सही बोला, he shall be punished by Indian court in same manner as if the crime is committed in India. Yes sir, सुनो फिर ध्यान से, बहुत प्यारा सा एग्जाम्पल दूंगा, मजा आ जाएगा, बहुत प्यारा एग्जाम्पल दूंगा यार। सर देखो, मान लो दो ना, एक हस्बैंड था, एक उसकी वाइफ थी। सर वाइफ की ना तबीयत खराब रहती थी, वाइफ ना बहुत ज्यादा, सुनो ध्यान से, वाइफ की तबीयत खराब थी सर, ये ना बाहर गए, मान लो आयरलैंड गए, इंग्लैंड गए, आयरलैंड गए, कुछ भी लिख लो। अब सुनो ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनना सर। अब इंडिया में आपको ना एक बात पता होगा, यूथनेशिया, इंडिया में यूथनेशिया मतलब हमारी मर्जी से हमें मौत नहीं मिल सकती। इंडिया में यूथनेशिया अलाउड नहीं है, पता है कि नहीं पता? मर्सी, मर्सी डेथ मतलब मांग के मौत मिलना इंडिया में अलाउड नहीं है, पता है कि नहीं पता आप लोगों को? बताओगे मुझे सर? इंडिया में एक्टिव यूथनेशिया अलाउड नहीं है, लेकिन सर वो अपनी वाइफ का ट्रीटमेंट करवाने बाहर ले गया, अब उसने बाहर जाके उसको यूथनेशिया दिलवा दिया। सर इंडिया में मर्सी डेथ मतलब अपनी मर्जी से मौत मिलना अलाउड नहीं है, बट उसने इंडिया से बाहर ले जाके अपनी वाइफ को एक्टिव यूथनेशिया मतलब उसको इंजेक्शन लगवा के मरवा दिया।
क्या वो जो उसका हस्बैंड है उसको इंडिया में, इंडियन कोर्ट के अंदर पनिशेबल होगा? सर वहाँ पनिशमेंट नहीं थी, वहाँ तो अलाउड था यूथनेशिया इंडिया से बाहर। क्या वो आईपीसी में सेक्शन थ्री फोर के अंदर आ जाएगा? कम ऑन गाइस, मुझे आंसर दो। सर कोई ऐसी चीज जो इंडिया में ऑफेंस है बट वो इंडिया से बाहर जाके करता है, सर उसका साफ पता लग रहा है उसका पर्पस ही बाहर ले जाके मारना था, तो ऐसे तो दुनिया सारी ले जाके बाहर मारना स्टार्ट कर देगी। यस सर, सेक्शन थ्री फोर लग जाएगा सर, क्योंकि वो इंडिया में तो ऑफेंस था ना। तो जैसे कि इंडियन कोर्ट इंडिया में ऑफेंस होता वे ट्राई करती, मान लिया जाएगा जैसे इंडिया बाहर वाले को भी इंडिया में करे। समझ में आ गया सर? टेंशन मतलब लास्ट सेक्शन है, उसके बाद आगे हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। पहली पहली क्लास मुझे लेंदी नहीं करनी, आने वाले टाइम पे मैं रेगुलर बैच को कर दूँगा, रिवीजन बैच, धमाका रिवीजन बैच को रेगुलर कर दूँगा सर, उसके बाद मजा आएगा सर। सर इधर ध्यान दो, any person on any ship या एयरक्राफ्ट। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मान लो एक शिप है सर जिसके ऊपर ना फ्लैग है इसका कंट्री का, इंडिया का, ये शिप है सर, इंडियन फ्लैग है सर, इसके ऊपर ना एक फॉरेनर, ये इंडियन फीमेल है, इसका रेप करके भाग जाता है, अपनी कंट्री चला जाता है, रेप करके अपनी कंट्री में चला जाता है। सर इंडिया का फ्लैग है, मतलब रजिस्टर्ड इन इंडिया है सर ये। कम ऑन गाइस, अरे वही तो मैं बता रहा हूँ मेरे भाई, प्रतीक्षा शर्मा जी, यही तो एग्जांपल दे रहा हूँ मैं। Ritika Sharma, hello sir, you are amazing teacher and your notes are very useful, but sir one request please, administration law करवा दे। अरे भाई मैंने तो लास्ट क्लास में पूरा शेड्यूल दिया तो है भाई, करवाऊँगा ना, क्यों टेंशन ले रहे हो? टेंशन मत लो आप, पहले जो कर रहे हैं ना वहाँ ध्यान रखो। क्या मुझे बताओ वो अपनी कंट्री में भाग गया तो क्या इस फिरंगी के ऊपर भी इंडिया में लाके, अगर सर इनकी कंट्री में, सर इसकी होम कंट्री के अंदर अगर इसको पनिशमेंट नहीं मिल रही है, होम कंट्री में अगर इसको पनिशमेंट नहीं मिल रही है, तो क्या इंडिया में लाके इंडियन कोर्ट के पास जुरिडिक्शन है इसके ऊपर केस चलाने की? यस सर, बिल्कुल है। आप समझ गए, कोई भी शिप या एयरक्राफ्ट आउटसाइड इंडिया। सर एक बार ना नेपाल में प्लेन हाईजैक हो गया था इंडिया का। सर नेपाल में इंडिया का एक प्लेन हाईजैक हुआ था, इंडिया का प्लेन हुआ नेपाल में सर, जिन लोगों ने हाईजैक किया था उनको इंडिया में लाया गया था सजा दिलवाने। समझ में आ गई बात? चलिए जी, चलिए दोस्तों, मजा आ रहा है तो रुके फिर यहीं पे, आगे का नेक्स्ट क्लास में करें। बस मुझे ये बता दो कोई डाउट या कुछ इंप्रूवमेंट करना है, कुछ वे थोड़ा फास्ट में करवा दूँगा, टेंशन मत लो। बट आज पहला पहला दिन था, सारा बेसिक भी बताना था दोस्तों, तो इसलिए थोड़ा सा स्लो हुआ है। कोई बात नहीं, अगर आईपीसी में तीन क्लास लग भी जाएँगी तो आने वाले टाइम पे मैं रेगुलर कर दूँगा इसको, एम टीटीएस नहीं छोड़ूँगा। वैसे मेरी अब नेक्स्ट क्लास होगी सर थर्सडे वाले दिन, बट उसके बाद यानी आफ्टर दीपावली मैं कोशिश करूँगा इसको रेगुलर कर दूँ सर, रेगुलर।
सर केस लो नहीं आते क्या इस चैप्टर से? बिल्कुल आते हैं यार, ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ नहीं आएगा, हर एक चीज जरूरी है। Awesome sir, yes sir, me also from Nepal. अच्छा जी, नेपाल वाला बच्चा, यस सर, बहुत मजा आया। तो एक बार लास्ट में मुझे बस ये बता जाओ यार कि whether this lecture is fruitful, क्या आप लोगों के लिए लेक्चर फ्रूटफुल रहा? क्या सर आज का मेरे सेशन आप लोगों के लिए फ्रूटफुल रहा? एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करूँगा सर, मुझे कमेंट में ना सर थम्स अप कर दो अगर आप लोगों को मजा आया। दूसरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा सर, मेरी क्लासेस की नोटिफिकेशन नहीं जाती है, I don't know मेरे सिस्टम में प्रॉब्लम है या क्या प्रॉब्लम है यार, तो आप लोग है ना नोटिफिकेशन की वेट नहीं करोगे, मैं लिंक डाल दिया करूँगा ग्रुप में, और वहाँ वैसे भी आप लोग 5 बजे आ जाया करो, 1-2 मिनट ऊपर नीचे हो तो देख लिया करो थोड़ा सा। और वो सॉन्ग वाली बात मैं कोशिश करूँगा कि हाँ सॉन्ग आ जाए। सर बहुत मजा आया एंड बेस्ट टीचर हैं सर, सो प्लीज और जोश के साथ और मेहनत करेंगे सर, और मेहनत करेंगे कि सर पूरा JIGL फिंगर टिप्स पे हो जाए हमारा, ठीक है जी sir. Affordable class, very affordable classes. चलिए जी sir, those who didn't take regular batch it's a blessings, who did a take regular batch, sorry, बहुत ज्यादा फ्रूटफुल रहा। चलो जी, मजा आ गया यार, मजा आ गया दोस्तों, मतलब टू बी वेरी ऑनेस्ट यार इतना अच्छा लग रहा है आप लोगों से मिलके, आप लोगों के साथ, लाइक ऐसा फील आ रहा है कि यार और मेहनत करेंगे सर, और बहुत बहुत मेहनत करेंगे यार, बहुत मेहनत करेंगे दोस्तों, ठीक है ना। चलो फिर चलें आज, फिर मिलते हैं परसों थर्सडे वाले दिन मिलते हैं सर शाम को 5 बजे। अभी तो ये वाले नोट्स भी रहते हैं, थोड़ा सा और नोट्स इसमें ऐड कर देंगे। नहीं, इंडिया में फिर से पनिशमेंट नहीं होगी आर्य। और मैंने अपने एंड पे कोशिश की हर बच्चे का रिप्लाई करने की, फिर भी अगर किसी बच्चे का रिप्लाई होना रह गया है तो I am extremely sorry यार, मुझे मैसेज कर देना, मैं आपका रिप्लाई कर दूँगा, ठीक है जी। चलिए यार, बाय बाय दोस्तों, गॉड ब्लेस यू यार, जय हिंद, good night to all of you guys. पढ़ते रहना, एग्जाम्स बहुत नजदीक है, अपना टाइम वेस्ट मत करना। ये रिवीजन आपकी सेल्फ सफिशिएंट है, इधर उधर हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है सर, एक जगह रहो, एश्योरेंस दे रहा हूँ सर, आप लोगों के 60 प्लस मार्क्स आ जाएँगे इस रिवीजन रिवीजन से, ठीक है जी। चलिए bye bye, take care, love you too यार, लव यू टू। मत रुको सर, मजा आया। <laughs> चलिए यार, चलो दोस्तों, अब आपकी टैक्स की भी क्लास होगी फिर। चलो बाय बाय, टेक केयर यार।